हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है आप सभी लोग एकदम चकाचक होंगे, शानदार, जिंदाबाद और जबरदस्त होंगे और आपकी पढ़ाई भी जोरों शोरों पर चल रही होगी। बेटा एक महीने का समय है, इस समय को आप अपना बना लो तो कामयाबी भी आपको अवश्य प्राप्त हो जाएगी। तो मन लगा के पढ़ना, ठीक है? एक महीने का ही टाइम है, ये टाइम फिर दोबारा नहीं आएगा। तो आज अपना लेक्चर है न्यूटन के गति के नियम के ऊपर। किसके ऊपर है बेटा? न्यूटन के गति के नियम। तो आज अपन देखेंगे कौन कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं आज अपन। तो सबसे पहले अपन करेंगे तल में गति के ऊपर प्रश्न करेंगे, ठीक है, और फिर न्यूटन के गति के नियम में कुछ कॉन्सेप्ट, कुछ ट्रिक देखेंगे और घर्षण देखेंगे बेटा, ठीक है। ये एक ही चीजें हैं दोनों, न्यूटन के गति के नियम के अंदर ही घर्षण आ जाता है, तो अपन कॉन्सेप्ट सीख के फिर सवाल करेंगे, ठीक है। तैयार हैं? पेन पेपर पानी की बोतल सब कुछ रख लो बेटा, फटाफट फटाफट, कम ऑन कम ऑन। अच्छा देखो कि प्रक्षेप गति में अपन क्या कहते थे कि जैसे किसी प्रक्षेप को हम जमीन से फेंक रहे हैं, जमीन से जमीन पर। देखो हमें पत्थर फेंकना है, तरीके क्या हो सकते हैं, हम जमीन पर खड़े हैं पत्थर फेंक दें तो वो जमीन पर ही गिरेगा। और तरीके क्या हो सकते हैं, हम किसी छत पर चढ़ जाएं, किसी टावर पर चढ़ जाएं, किसी मीनार पर चढ़ जाएं और वहां पे वहां से पत्थर फेंकें, ठीक है, तो फिर पत्थर गिरना तो जमीन पर ही है, नीचे गिरेगा पत्थर, ठीक है। तो ये अलग अलग केसेस बन जाते हैं। अब जैसे टावर से भी हमें पत्थर फेंकना है तो कई तरीके हो सकते हैं फेंकने के। हम टावर से सीधा ऐसा पत्थर फेंकें, ऊपर पत्थर फेंकें, नीचे पत्थर फेंकें, ठीक है। तो पत्थर हम अलग अलग दिशाओं में फेंक सकते हैं, लेकिन सब के लिए कॉन्सेप्ट एक ही रहेगा। तो पहला केस अपन डील करने वाले हैं जिसमें पत्थर को अपन फेंक रहे हैं कहां से, जमीन से, जमीन से जमीन पर, जमीन से जमीन पर। तो देखो बेटा ये पत्थर, इसको हमने प्रारंभिक वेग दिया u और इसको यहां से क्षैतिज से थीटा कोण पर फेंक दिया, पत्थर ऐसे इधर आके गिरा, इधर आके गिरा। अब बताइए आपके मन में क्या-क्या सवाल आते हैं। जो सवाल आपके मन में आएंगे वही सवाल एग्जाम में पेपर सेट करने वाले के मन में आएंगे। तो आपके मन में यहाँ सवाल आ रहा होगा कि सर सर हमने पत्थर को फेंका तो ये कितनी दूर जाके गिरा, कितनी दूर जाके गिरा। तो इस दूर जाने की कहानी को हम कहते हैं रेंज, और मातृभाषा में इसको कहते हैं परास। क्या कहते हैं? परास, ठीक है। पत्थर कितना ऊपर गया, पत्थर को हमने फेंका ये कितना ऊपर गया, तो इसको अपन कहते हैं मैक्सिमम हाइट, अधिकतम ऊंचाई, एच मैक्स, ठीक है। और तीसरा चीज कि पत्थर को ऊपर से नीचे आने में कितना समय लगा, हम इस पॉइंट को ए बोल देते हैं, इस पॉइंट को बी बोल देते हैं। तो आपसे समय पूछा जा सकता है ए से बी के बीच का कि कितना समय लगा, जिसे हम उड्डयन काल कहते हैं, उड्डयन काल, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, देखो बेटा यहाँ पर u के घटक कर लेते हैं, u का एक घटक आता है u cos theta, दूसरा घटक आता है u sin theta, दूसरा घटक होता है u sin theta. और हम x दिशा के लिए बिल्कुल अलग कहानी पढ़ लेते हैं और y दिशा के लिए कहानी अलग कर लेते हैं। देखो यहाँ पर दो दिशाओं में मोशन हो रहा है। अभी तक जब अपन ऊर्ध्वाधर गति पढ़ते थे या सरल रेखीय गति पढ़ते थे क्षैतिज दिशा में, तो एक ही दिशा में गति होती थी। ये तो कण एक्स में जाता था, ऐसे इधर गया इधर लौटा, इधर गया इधर लौटा, यह कण ऊपर जाता था नीचे आता था। तो गति या तो सिर्फ एक्स में होती थी या वाई में होती थी। यहां पर यहां पर गति एक्स और वाई दोनों दिशाओं में होगी। इस कण के पास एक्स दिशा का भी घटक है और वाई दिशा का भी घटक है, ठीक है। तो अपन ने क्लास में सीखा हुआ है रेगुलर बैचेस में कि हम क्या करेंगे बेटा, गति को दो दिशाओं में बांट लेते हैं, एक एक्स में और दूसरा वाई में। हम्म, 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 हम्म। तो देखो इधर एक्स दिशा की चीजें लिख रहा हूं मैं, इधर वाई दिशा की चीजें लिख रहा हूं। तो एक्स दिशा का प्रारंभिक वेग you x कितना है, you cos theta है। वाई एक्स दिशा में कोई त्वरण नहीं होता है, कोई त्वरण नहीं होता है। एक्स दिशा के विस्थापन को हम एस एक्स लिख देते हैं और इसको एक्स से प्रदर्शित कर देते हैं, ठीक है। टाइम तो बेटा कोई भी दिशा ले लो टी ही होता है, टाइम कितना है बेटा, टी ही होता है। इसी प्रकार से हम बाई दिशा में बात करें तो बाई दिशा का प्रारंभिक वेग U Y, U Y is equal to कितना हो गया, you sine theta हो गया। और बाई दिशा का त्वरण A Y is equal to कितना होता है बेटा, जी होता है नीचे की दिशा में, जी होता है नीचे की दिशा में। बाई दिशा के विस्थापन को एस वाई को हम बाई से प्रदर्शित कर देते हैं और टाइम दोनों दिशाओं में टी ही होता है। अब हमें जो भी चाहिए, बाई दिशा का वेग चाहिए, बाई दिशा का विस्थापन चाहिए, तो गति के जो समीकरण है अपने वो हम लगा सकते हैं, क्योंकि देखो एक्स दिशा में त्वरण कितना है जीरो, वाई दिशा में त्वरण है, त्वरण है जी नीचे की दिशा में, लेकिन ये नियत है। और जब भी त्वरण अगर नियत है, जब भी त्वरण आपको नियत दिया गया तो आपका अधिकार है कि आप गति के समीकरण का उपयोग कर लो। तो हम एक्स दिशा में गति के समीकरण लिखें तो v x is equal to U x plus A x into T, और विस्थापन का समीकरण लिखें तो एस एक्स बराबर U x into T plus A x into plus नहीं है half, half A x into T square, T square, ठीक है। आपको वेग चाहिए, वेग मिल जाएगा, विस्थापन चाहिए, विस्थापन मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ए एक्स का मान कितना होता है, जीरो होता है। ए एक्स का मान कितना हो गया बेटा, जीरो हो गया, और यहाँ पर भी ए एक्स का मान कितना होता है बेटा, जीरो, ठीक है। तो ए एक्स का मान अगर जीरो है, ए एक्स जीरो हो गया तो समय वाला पद हट गया, समय वाला पद हट गया, तो हम कह सकते हैं कि एक्स दिशा का वेग है वो समय पर निर्भर नहीं कर रहा है। अब वैसे ही देख लो भैया, वेग क्यों बदलता है, त्वरण के कारण, त्वरण के कारण। अब एक्स दिशा में त्वरण है ही नहीं तो हम कहेंगे एक्स दिशा का वेग बदलेगा ही नहीं, ठीक है। तो एक्स दिशा का वेग इस पॉइंट पर you cos theta है, तो यहां पर भी बेटा you cos theta ही रहेगा, you cos theta ही रहेगा। और यहां पर भी एक्स दिशा का वेग you cos theta ही रहेगा। क्या रहेगा बेटा? You cos theta. X दिशा का वेग बदलने वाला नहीं है। बाई दिशा में त्वरण है तो बाई दिशा का वेग बेटा बदलेगा, ठीक है। बाई दिशा में अगर हमें वेग ज्ञात करना है तो हम समीकरण उपयोग कर लेंगे, कौन सा? V y is equal to U y into T plus half A y, U y into T नहीं बरखुरदार, U y plus half A y into T, और बाई दिशा का विस्थापन अपन ऐसे लिख लेंगे, यू बाई दिशा का into T plus half A y दिशा का इंटू टी स्क्वायर। तीसरा समीकरण भी आप ऐसे लिख सकते हैं, V square equal to U square plus two A S, ठीक है। तो अगर हमें बाई दिशा के मोशन का जानकारी निकालना है तो हम ये समीकरण उपयोग कर लेंगे, ये जानकारी है बाई दिशा के लिए, और एक्स दिशा में खेलना है तो एक्स दिशा में ये समीकरण रहे और ये जानकारी है, ठीक है। मेन पॉइंट यहाँ पर यह है, एक्स दिशा में त्वरण नहीं है तो एक्स दिशा का वेग बेटा बदलेगा नहीं, बदलेगा नहीं। ये पुष्पा भाव की तरह मैं बदलेगा नहीं ऐसा बोलता है एक्स दिशा का वेग। हम्म, तुम भी तो पुष्पा भाव हो। अब देखो जो सवाल थे अपने कि अधिकतम ऊंचाई कितनी होगी, अधिकतम ऊंचाई, तो ऊंचाई बताओ किस दिशा का गुण लग रहा है आपको, तो हम कहेंगे ऊंचाई मतलब बाई दिशा का ऊंचाई, हाइट किस दिशा में आएगी, बाई दिशा में, बाई दिशा में। और पत्थर ऊपर से जाके नीचे आने में कितना समय लगेगा, तो ये भी बेटा एक तरीके से बाई दिशा के वेग पर ही निर्भर करता है। तो मैं इसको लिख देता हूं, ये सूत्र आप सभी को याद होंगे लेकिन मैं तब भी लिख देता हूं। अधिकतम ऊंचाई का जो सूत्र होता है U y square upon two G, upon two G, two G कह लो या टू ए वाई कह लो, ए वाई, ठीक है। और इसका सिर्फ परिमाण लेना है, है ना, दिशा नहीं, दिशा वगैरह हम सब लिख चुके होंगे। तो इसका मान आप ऐसे लिख सकते हैं, you sine theta का whole square upon two into Y दिशा का त्वरण है जी। हमें उड्डयन काल निकालना है तो ये टू यू वाई इंटू त्वरण किसका, वाई दिशा का, त्वरण का परिमाण बेटा, तो two U sine theta upon G. मुझे उम्मीद है ये रिजल्ट सभी, ये सभी रिजल्ट आपको याद होंगे, याद होंगे, ठीक है। अब हमें एक्स दिशा का विस्थापन निकालना है, जो रेंज है, रेंज यहां से कण यहां गया, ये वास्तव में क्या है, एक्स दिशा का विस्थापन है, एक्स दिशा का विस्थापन। तो एक्स दिशा के विस्थापन का समीकरण बेटा इधर लिखा हुआ है, तो एक्स दिशा का विस्थापन मैं एक बार और लिख देता हूं, ये है U X into T plus half A X into T square. तो एक्स दिशा के विस्थापन को अपन रेंज कह देंगे, रेंज कह देंगे, और समय को कितना ले लोगे आप, आवर्तकाल, आवर्तकाल नहीं उड्डयन काल। तो रेंज क्या है वास्तव में बेटा, उड्डयन काल में, ठीक, ए से लेके बी तक पहुँचने में जो समय लगा उस समय में एक्स दिशा का विस्थापन, तो हमने एक्स दिशा का विस्थापन लिया, समय कितना ले लिया, उड्डयन काल। तो आप यहाँ से परास आर इज इक्वल टू लिख सकते हैं कितना, ये तो यू एक्स था और टी की जगह आप लिख सकते हैं two U Y upon G, upon G. तो परास आर इज इक्वल टू हो गई two U X U Y upon G, ठीक है। और अगर आप यू एक्स यू वाई के मान लिखो, मान लिखो तो आर का मान हो जाएगा U square sine two theta upon G, ठीक है। अब देखो परास को हमें अगर मैक्सिमम कराना है, ये परास का फॉर्मूला हो गया बेटा। अब हमें आर को मैक्सिमम कराना है, आर को मैक्सिमम कि परास अधिकतम हो तो किस कोण पर पत्थर फेंका जाए। अच्छा, जैसे अपन खेल रहे हैं, है ना, ग्राउंड में क्रिकेट खेल रहे हैं, हमारे पास बॉल है, अपन कहते हैं आओ कौन कितनी दूर तक बॉल फेंक पाता है, कौन कितनी दूर तक बॉल फेंक पाता है। सभी एकदम एक जैसे लोग हैं, सभी की ताकत बराबर है, बिल्कुल एक जैसे लोग हैं, सभी की ताकत बराबर है, मतलब प्रारंभिक वेग सभी के एक समान है। मान लो सभी चाइनीज लोग हैं, चाइनीज, सब चाइनीज एक जैसे ही दिखते हैं। आपको पता चाइना की क्रिकेट टीम क्यों नहीं है, है ना, सब लोग एक जैसे दिखते हैं। कौन आउट होके चला गया, कौन वापस खेलने आ गया, पता ही नहीं चलेगा। पता चला कि जो आउट होके गया फिर वापस वही खेलने आ गया, है ना, समझ में ही नहीं आएगा, सब एक जैसे दिखते हैं। तो यहाँ पर जो लोग पत्थर फेंक रहे हैं या गेंद फेंक रहे हैं वो सब चाइनीज हैं, बिल्कुल एक जैसे दिखते हैं और एक जैसी ताकत है, सबकी बराबर बराबर ताकत है। अगर बराबर बराबर ताकत है तो यू का मान नियत हो गया, जी का मान नियत हो गया। रेंज किस पर निर्भर करेगी, थीटा पर, थीटा पर, ठीक है। अगर हमें आर मैक्सिमम कराना है तो साइन टू थीटा को मैक्सिमम कराना होगा और sine two theta, sine theta की मैक्सिमम वैल्यू, साइन कुछ भी एंगल हो मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है इसकी, वन होती है। तो साइन टू थीटा इसकी मैक्सिमम वैल्यू वन होती है, तो टू थीटा का मान कितना हो गया, नब्बे डिग्री हो गया, क्योंकि साइन नब्बे का मान एक होता है। तो यहाँ से थीटा इक्वल टू आया फोर्टी फाइव। तो जो व्यक्ति, जो खिलाड़ी गेंद को 36 से 45 डिग्री कोण पर फेंकेगा, 45 डिग्री के कोण पर फेंकेगा, उसकी गेंद सबसे ज्यादा दूर जाके गिरेगी, उसकी गेंद सबसे ज्यादा दूर जाके गिरेगी। तो याद रखना बेटा ये पॉइंट, ठीक है। चलिए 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 चलिए, अब देखो बेटा, है ना, कुछ एग्जाम्पल्स अपन करते हैं कि यदि u बराबर इतना दिया जाए तो T R H, T उड्डयन काल, R परास और H अधिकतम ऊंचाई, इसके मान ज्ञात करो। तो बस एक कॉन्सेप्ट का एप्लीकेशन है एक छोटा सा। तो x दिशा का वेग कितना है, टू, एक्स दिशा में कोई त्वरण होता नहीं है।
बाई दिशा में खेलें तो बाई दिशा का प्रारंभिक वेग कितना है, क्यों लल्ला, बाई दिशा का प्रारंभिक वेग कितना है, थ्री है, और बाई दिशा का त्वरण का जो परिमाण होता है वो कितना है, जी। ठीक है, दिशा तो अपन को पता है नीचे की ओर होती है। तो सबसे पहले चलो हम टी ही निकाल लेते हैं। तो टी का फॉर्मूला होता है two U Y upon A Y का परिमाण। तो टू यू वाई, तो हिरा मान कितना है, थ्री है, जी का मान कितना हो गया है, दस हो गया है, ए वाई कितना है, जी है। आप यहाँ से निकाल सकते हैं। तो ये टी मिल गया। अगर हमें एच मैक्स निकालना है बेटा तो एच मैक्स होता है U Y square upon two G होता है, टू ए वाई लिख लो बेटा, ए वाई। तो यू वाई का वर्ग बोले तो यू वाई कितना है, तीन है, तो तीन का वर्ग upon upon two into G का मान कितना होता है, दस। और अगर हमें परास आर ज्ञात करनी है तो आर होता है U X into T, U X into T, तो टू, टू नहीं ऐसे इसको लिख लो, यू एक्स इंटू टी की जगह two U Y upon A Y. तो यू का मान कितना है, दो इंटू दो, यू एक्स का मान दो है, यू एक्स का मान कितना है, दो इंटू दो, और यू वाई का मान कितना है, तीन बटे ए वाई, ए वाई का मान कितना है बेटा, दस है, कितना है, दस। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको टी आर एच तीनों चीजें मिल गई हैं। ठीक, ऐसा क्योंकि यहाँ पर वेग सदिश दिया है तो ये यू एक्स हो गया, ये यू वाई हो गया। ठीक है, अगर थीटा दिया जाता तो अपन थीटा वाले सूत्र उपयोग कर लेते। कौन से सूत्र उपयोग कर लेते बेटा, थीटा वाले। अब देखो बेटा यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज आती है, इंपॉर्टेंट प्रक्षेप पथ का समीकरण, प्रक्षेप पथ का समीकरण। ठीक है, प्रक्षेप पथ का समीकरण वास्तव में क्या होता है कि अपन ने प्रक्षेप को फेंका, प्रक्षेप को फेंका तो प्रक्षेप कुछ पाथ बनाएगा, किसी ना किसी रास्ते पर जाएगा। तो प्रक्षेप पथ का जो समीकरण होता है, इसका जो पथ होता है वो होता है परवलय। ये जो पथ है बेटा ये है परवलय, परवलय, पैराबोला। कौन सा बोला, पैराबोला। हमने पत्थर को फेंका था किस वेग से, यू वेग से, किस कोण पर, थीटा कोण पर, किस कोण पर बेटा, थीटा कोण पर। तो प्रक्षेप पथ का जो समीकरण आता है, एक्स और वाई में संबंध आता है। मान लीजिए किसी समय ये वाई दिशा का विस्थापन है वाई और ये एक्स दिशा का विस्थापन है एक्स। ठीक है, तो ये समीकरण याद रखना, ये समीकरण आ जाता है अपना y बराबर y is equal to x tan theta, x tan theta minus g, minus g x square upon happy birthday, happy birthday two u, two u square cos square theta.
Y is equal to x tan theta, y equal to x tan theta minus g और x square upon x square upon two u square cos square theta, ठीक है। तो ये प्रक्षेप पथ का समीकरण है, याद रखना। थीटा प्रक्षेप कोण है, यू प्रक्षेप का प्रारंभिक वेग है, ठीक है, ये कहानी। अब इसके एप्लीकेशन देखो, अपन देखते हैं एप्लीकेशंस। ये किसका समीकरण है बेटा? इस परवलय का समीकरण। आप देखो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हो भाई, y की घात एक, x की घात दो, ये परवलय का समीकरण है। और जो x स्क्वायर है इसका गुणांक ऋणात्मक है, मतलब ये नीचे की तरफ खुलने वाला पैराबोला है, पैराबोला ओपनिंग डाउनवर्ड, नीचे की ओर खुल-, खुलने वाला परवलय। अ, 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 अब देखो यदि y बराबर आपको इतना दिया जाए, y बराबर इतना दिया गया है, तो बताओ ये क्या दिया है? आप कहेंगे सर जी सर जी ये तो हमें प्रक्षेप का समीकरण करण दिया है। Y is equal to root three x, x square upon root three, किसी प्रक्षेप का समीकरण हो तो टी आर एच थीटा ज्ञात कीजिए, टी आर एच थीटा। तो देखो बेटा अपन तुलना करें इसकी, y बराबर tan theta into x minus x square upon, इधर जी लिख लो, g into x square upon two u square cos square theta, इससे अपन तुलना करते हैं। तो टेन थीटा का मान, अब तुलना करो तो टेन थीटा का मान किसके बराबर हो गया, रूट थ्री के। देखो यहाँ x है, x का गुणांक टेन थीटा, यहाँ पर x है, x का गुणांक रूट थ्री है, तो थीटा का मान कितना आ गया, साठ डिग्री। हमें थीटा मिल गया, थीटा मिल गया, थीटा मिल गया। अब अपन तुलना करें एक्स स्क्वायर के गुणांक की, एक्स स्क्वायर के गुणांक की, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है इधर, तो हम कहेंगे minus g upon two u square cos square theta, cos square theta. और इसका उधर ऊपर वाले समीकरण में एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, minus one by root three, minus one by root three, ठीक है। तो पहले तो माइनस से माइनस सल्टा दो, माइनस से माइनस को सल्टा दो, ठीक है। जी का मान कितना होता है, दस अपॉन टू, यू स्क्वायर का मान हमें पता नहीं है, ज्ञात करना है, और थीटा का मान कितना आ गया, साठ डिग्री। तो कॉस साठ, cos square sixty, cos sixty का मान कितना होता है, वन बाय टू, तो ये हो गया बेटा वन बाय फोर, स्क्वायर है ना बेटा, तो ये वन बाय फोर हो गया, is equal to one upon root three, one upon root three, ठीक है। तो हम थोड़ा काटा कूटा मचाते हैं यहाँ, यहाँ से कैंसिल आउट होके कितना आया, टू आया, टू चला गया ऊपर, तो यू स्क्वायर का मान हो गया, यू स्क्वायर का मान हो गया बेटा कितना, बीस, बीस रूट थ्री है ना, बीस रूट थ्री है ना। कैलकुलेशन एक बार आप देख लेना, हो सकता है कैलकुलेशन में कुछ प्लस माइनस हो जाए। तो आप JEE की तैयारी कर रहे हो, मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हो, है ना, तो मैं आप ये तो मान के चलूंगा कि कैलकुलेशन करना आपको आता है और आना चाहिए, नहीं आती है बेटा तो सीखो, सीखो।
ठीक है। तो अपन ने तुलना किया, जी का मान टू यू स्क्वायर और ये कॉस कॉस सिक्सटी का मान, कॉस सिक्सटी का मान कितना होता है, एक बटे दो होता है, ठीक है बेटा। साइन थर्टी का मान भी एक बटे दो होता है, तो ऐसे ये वन बाय रूट थ्री। अब हमें ये यू का मान मिल गया, तो अब सब चीज़ें मिल गई हैं आपको, ठीक है। अगर हमें उड्डयन काल निकालना है तो two U sine theta by G होता है इसका मान, हमें यू भी पता है थीटा भी पता है। एच निकालना है, एच मैक्सिमम, तो एच मैक्सिमम कितना हुआ, ये हुआ U square sine theta by two G, U square sine square theta by two G. और अगर हमें रेंज निकालना है तो रेंज इज इक्वल टू कितनी हो जाती है, U square sine two theta by G. तो मेन चीज क्या थी, यू निकाल लो थीटा निकाल लो, यहाँ से आपको यू मिल गया और यहाँ से आपको थीटा मिल गया, अपना काम हो गया। आप कोई भी मान ज्ञात कर सकते हो बेटा, ठीक है। तो प्रक्षेप का समीकरण बेटा महत्वपूर्ण होता है, और प्रक्षेप का समीकरण इसलिए भी महत्वपूर्ण होता है कि मान लीजिए हम आपको बाई का मान बता दें कि बाई का मान इतना है तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए, एक्स का मान ज्ञात कीजिए। हम आपसे कहते हैं बाई दिशा का विस्थापन 10 मीटर है तो एक्स दिशा का विस्थापन बताओ, तो बाई का मान 10 रखो, बाई का मान 10 रखो, थीटा यू आपको दिए जाएंगे, एक्स का मान यहां से उठवा लो, एक्स का मान यहां से निकाल लो। या कभी ऐसा हो सकता है कि आपको एक्स का मान दे दिया जाए, मान लीजिए आपको एक्स का मान दिया है 20, वाई का मान निकालो, तो अब बेटा एक्स का मान 20 यहां पटक दोगे, आपको वाई का मान मिल जाएगा, ठीक है। तो इस समीकरण से अपन डायरेक्ट एक्स और वाई दिशा के विस्थापन ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो अगला सवाल, ये भी इंपॉर्टेंट टाइप का सवाल है, फिर अपन चलते हैं क्वेश्चंस पर। यदि एक कण को 20 मीटर प्रति सेकंड की चाल से 36 से तिरपन कोण पर फेंका जाता है तो वह तो जब यह प्रक्षेप 36 से 37 डिग्री का कोण बनाएगा तब इसकी चाल व समय ज्ञात कीजिए, चाल व समय ज्ञात कीजिए। देखो अगेन, तुम तो ठहर परदेसी साथ क्या निभाओगे, सुबह पहली गाड़ी से तुम तो गन। इसको फेंका गया है u बराबर ट्वेंटी से, u बराबर ट्वेंटी मीटर पर सेकंड से, ठीक है। अभी चलते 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 ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, हाईएस्ट पॉइंट पर अगर हम बात करें हाईएस्ट पॉइंट की, तो हाईएस्ट पॉइंट पर इसके पास सिर्फ एक्स दिशा में वेग बचता है, वाई दिशा का वेग कितना हो जाता है जीरो, और एक्स दिशा का वेग आपको पता है वो बदलता नहीं है। ये अल्फा लिया तो कॉस अल्फा लिख लो इसको, ठीक है। हाईएस्ट पॉइंट पर त्वरण और वेग के मध्य कोण नब्बे डिग्री हो जाता है, कभी पूछा जाए तो, क्योंकि हाईएस्ट पॉइंट पर वाई दिशा में वेग है नहीं तो और वेग सिर्फ एक्स में है और त्वरण नीचे है, तो वेग और त्वरण के मध्य कोण कितना हो जाता है नब्बे डिग्री। फिलहाल हमसे तो ये पूछा गया है कि जब यह क्षैतिज के साथ सैंतीस डिग्री का कोण बनाएगा, सैंतीस ही है ना, यस। तो इसकी चाल क्या होगी, इसकी चाल क्या होगी, हमने मान लिया इसकी चाल कितनी है v, और ये छत्तीस से कितना कोण बना रेला है, छत्तीस से बीटा कोण बना रहा है मान लो, और बीटा का मान कितना दिया गया है, बीटा का मान दिया गया है सैंतीस डिग्री, सैंतीस डिग्री। तो अब देखो हमें एक चीज पता है कि एक्स दिशा का वेग बदलता नहीं है, ठीक है, वेग किस दिशा का, एक्स दिशा का कांस्टेंट होता है, ये बदलता नहीं है। तो हम इस पॉइंट पर अगर एक्स दिशा का वेग देखें इस पॉइंट पर, तो ये कितना हो जाएगा u cos अल्फा, और इस पॉइंट पर हम एक्स दिशा का वेग देखें तो ये कितना हो गया u cos of, u नहीं, यू नहीं, यहाँ चाल कितनी है भी, चाल तो बदलेगी ना बेटा, यहाँ 20 मीटर पर सेकंड होगी, फिर बदलती जाएगी बदलती जाएगी, क्योंकि चाल तो एक्स और वाई दोनों दिशा की है। तो इस पॉइंट पर हमने चाल मानी है बेटा भी, तो इसका एक्स घटक कितना हुआ, तो v cos of beta, v cos of beta. तो इस पॉइंट पर एक्स दिशा का घटक कितना है बेटा, u cos अल्फा, और इस दिशा पर, आ, इस पॉइंट पर एक्स दिशा के वेग का घटक कितना है, v cos of beta, v cos of beta. U का मान कितना दिएला है, कॉस, कॉस तिरपन, तो कॉस तिरपन का मान होता है बेटा तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच बराबर भी हमें ज्ञात करना है। और यहाँ पर कॉस बीटा, बीटा का मान है सैंतीस, कॉस सैंतीस का मान होता है चार बटे पाँच, चार बटे पाँच। काटा कूटा मचाओ, पाँच से पाँच उड़ गया, तो पाँच चार पंच बीस, तो भी का मान आ गया कितना, पंद्रह मीटर पर सेकेंड, पंद्रह मीटर पर सेकेंड। ये हमें भी का मान मिल गया है। क्या मिल गया बेटा, भी का मान, ठीक है, कि यहां पर चाल, चाल। अब हमें क्या ज्ञात करना है कि किस समय बाद, किस समय बाद चाल इतनी हो जाएगी। तो अपन बाई दिशा के लिए समीकरण का उपयोग करते हैं, क्योंकि बाई दिशा का वेग बदल रहा है। तो हम लिखेंगे v y is equal to u y in u y plus a y into t, plus a y into t. मैंने इधर टी तो नहीं लगा दिया था इसमें, तुम तो डर परदेसी साथ क्या निभाओगे, सुबह टिंग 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 सुबह आओ, सुबह नहीं बेटा, सुबह नहीं, अभी लेक्चर, लेक्चर। तो बाई दिशा का अंतिम वेग, हम ए पॉइंट ए कह दो, ए पॉइंट बी कह दो, ए और बी पॉइंट के बीच में, पॉइंट ए और बी के बीच में हम बाई दिशा के लिए गति का पहला समीकरण लगा रहे थे। तो ये प्रारंभिक बिंदु हो गया और ये अंतिम बिंदु हो गया। तो अंतिम वेग कितना, तो आप कहेंगे sir v cos of beta, प्रारंभिक वेग कितना, you cos beta नहीं भैया, बाई का है, बाई का, तो v साइन ऑफ बीटा। प्रारंभिक वेग बाई दिशा का कितना हो जाएगा, U sine alpha, U sine alpha, A की जगह बेटा माइनस जी इंटू समय कितना है टी, समय कितना हो गया बेटा टी हो गया। तो सबके मान आपको पता है, तो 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 v का मान कितना आयो पंद्रह, sine beta, sine beta, beta का मान कितना है सैंतीस डिग्री, तो साइन सैंतीस का मान कितना होता है तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच इज इक्वल टू यू का मान बीस है, साइन अल्फा, अल्फा का मान तिरपन है, तो ये हो गया चार बटे पाँच माइनस जी का मान दस ले लो इंटू टी ले लो। तो बेटा यहाँ से हल करके आप टी का मान ज्ञात कर सकते हैं, यहाँ से हल करके बेटा आप टी का मान बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। अभी काटा कूटा मच जाएगा बेटा सबका, ठीक है। तो ये हमने बाई दिशा के लिए समीकरण लगाया, बाई दिशा के लिए अंतिम वेग बराबर बाई दिशा का प्रारंभिक वेग minus G into T, okay yes. तो इस तरीके से अपन इसको यूज करते जाते हैं। हम्म, हम्म, हम्म। आइए सवाल, सवाल एक कण मूल बिंदु से t बराबर जीरो समय पर चलना प्रारंभ करता है, जिसका प्रारंभिक वेग फाइव जे कैप है, फाइव जे कैप है। एक्स वाई तल में नियत त्वरण इतने से गतिमान है, किसी समय t पर कण के निर्देशांक कितने हो जाते हैं बीस कॉमा वाई नॉट, तो t तथा वाई नॉट का मान क्या होगा, t तथा वाई नॉट का मान क्या हो जाएगा, ठीक है। तो देखो x दिशा के लिए हम अलग खेलेगा, y दिशा के लिए अलग खेलेगा, y दिशा के लिए अलग खेलेगा। तो x दिशा का वेग कितना है, कण मूल बिंदु पर चलना प्रारंभ करता है जिसका प्रारंभिक वेग इतना है, तो y दिशा का प्रारंभिक वेग आपको कितना दिएला है फाइव, और x दिशा का प्रारंभिक वेग कितना है जीरो है, क्योंकि फाइव जे कैप वेग y में है मतलब x में नहीं है यहाँ पर। त्वरण लिखो बेटा x दिशा का तो कितना हो गया टेन, कितना है टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। त्वरण y दिशा का कितना है, तो y दिशा का त्वरण है बेटा चार, कितना है चार, ठीक है। अब हमें x दिशा का विस्थापन दिएला है, x दिशा का विस्थापन दिएला है, तो हम विस्थापन का समीकरण सेकंड समीकरण लगा लेते हैं, that S X is equal to U X into T plus half A X into T square. X दिशा का विस्थापन कितना दिया गया है बीस, तो इसका मान रख दो बीस, यू एक्स कितना है जीरो, तो zero into T plus half A X का मान कितना दिया है दस इंटू टी स्क्वायर, तो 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 जीरो से जीरो चटका दो, दो दूनी चार, टी का मान कितना आ गया दो सेकंड, टी का मान कितना आ गया बेटा दो सेकंड आ गया। मतलब ये वाले ऑप्शंस तो गलत हैं, ये वाले ऑप्शन कैसे हैं बेटा गलत। अब हमें क्या निकालना है, वाई निर्देशांक निकालना है, तो S Y is equal to U Y, Y दिशा के लिए समीकरण लगा दो विस्थापन का, देखो सिंपल कहानी होती है, तल में गति या द्विविमीय गति, दो विमा में गति हो रही है, एक्स में वाई में, ठीक है, कोई भी दो लंबवत दिशाएं हो सकती हैं, एक्स डैश वाई डैश हो सकती हैं। तो एक्स के लिए अलग खेल जाओ, वाई के लिए अलग खेल जाओ, काम खत्म भाई, काम खत्म, बल्ले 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 बल्ले, काम खत्म। तो इसका विस्थापन दिया गया है बेटा why not you Y, तुम्हारा मान कितना, यू वाई का मान पांच है, समय तुम आ गए हो दो प्लस हाफ ए का मान। अब जी मत रख देना, ए का मान दिया है सवाल में, ये गुरुत्व के अधीन वाला सवाल नहीं है। त्वरण वाई दिशा का दिया है, कितना है, चार है, तो जो दिया है वही लेना है, नहीं अपने मन से रख दो, तुम जादू कर दो, क्योंकि कई बार ना आप जादू कर देते हो, वो भी सतरंगी वाला। तो why not का मान हो गया दस प्लस चार दूनी आठ, बोले तो अठारह, अठारह मीटर, अठारह मीटर, <laughs> दो सेकेंड अठारह मीटर, ये आंसर आ गया, ठीक है। तो ये इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन है कि आपको एक्स दिशा की गति और वाई दिशा की गति की समझ है या नहीं है। तुम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे। अगला सवाल, एक स्थिर तोप से एक गोला प्रारंभिक चाल यू से ऐसे कोण पर दागा जाता है कि गोला भूतल पर अपने लक्ष्य पर टकराता है। लक्ष्य की तोप से दूरी आर है, यदि गोले द्वारा लक्ष्य पर लगने के दो संभव मार्ग हैं तो इनमें से लगे समय टी वन टी टू है, तो इनका गुणनफल क्या होगा। समझाता हूं सवाल, समझाता हूं। इसमें एक कॉन्सेप्ट भी निहित है। अपन ने आपको बताया, अपन ने डिस्कस किया था कि अपन कैसे पढ़ाई करेंगे, ठीक है। जो अपने रेगुलर कॉन्सेप्ट हैं, तो पहले अपन ने कॉन्सेप्ट समझ ली, फिर उस पर आधारित सवाल कर लिए, ठीक है, एक तरीका। दूसरा, अपन सवाल उठा लिए, सवाल उठा लिए। अब सवाल में अगर कोई कॉन्सेप्ट लग रहा है, कोई कॉन्सेप्ट है, ठीक है, सवाल में निहित है वो, तो उस कॉन्सेप्ट को हम सवाल की सहायता से समझ लेंगे, ठीक है। तो पहले अपन ने कॉन्सेप्ट सीखा, कॉन्सेप्ट सीखा था, सवाल बना लिया, सवाल बना लिया। अब अपन क्या कर रहे हैं, सवाल वही है, प्रक्षेप गति का ही सवाल है बेटा, लेकिन यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट भी है इसके अंदर, वो अपन सीख लेते हैं। कॉन्सेप्ट बेटा यो से, यो से कि अगर हम किसी कण को, किसी कण को दो कोण पर फेंकें, एक कोण थीटा और दूसरा कोण उसका पूरक कोण, पूरक कोण, एक कोण थीटा पर फेंका तो कण ऐसे गया, यहां पर गिरा, यो कण का पथ है यहां गिरा, ये अपना टारगेट है। पॉइंट ए से कटे पहुंच गया पॉइंट बी, ठीक है। दूसरा, अगर हम कण को फेंकें क्षैतिज से 90 माइनस थीटा एंगल पर, जिसे अपन पूरक कोण भी कह देते हैं, थीटा का पूरक, तो भी कण यहीं गिरेगा।
कण यहीं गिरेगा, यही वहां गिराओ कण को ऐसा। तो फंडा ये है, पॉइंट ये याद रखना है बेटा, कॉन्सेप्ट ये है कि परास किसके लिए, थीटा कोण के लिए बराबर होती है परास किस पर, जब प्रेक्षण कोण कितना है 90 माइनस थीटा, 90 माइनस थीटा, ठीक है। दोनों ही केसेस के लिए परास बराबर आती है आर आर। तो एक बार कण को हम थीटा पर फेंक रहे हैं, एक बार कण को हमने 90 माइनस थीटा पर फेंका, दोनों ही केस में एक कण, कण एक ही जगह गिरेगा, एक ही जगह गिरेगा। तो यहां पर क्या है, तोप है भैया, तोप, तोप, तोप से क्या चलाएंगे, गोला नहीं, गोली नहीं, गोली नहीं चलाते तोप से, गोला चलाते हैं। बड़ी गोली को हम गोला कहते हैं। तो तोप से हमने चलाया गोला, थीटा कोण पर टप करके गोला यहां गिरा। फिर हमने गोला चलाया तोप से किस कोण पर, 90 माइनस थीटा पर, तो गोला टप करके यहां गिरा। दोनों केस में परास समान है, ठीक है। तो हमें टी वन टी टू और किसमें आर में ही संबंध निकालना है। तो मान लीजिए इस केस में जो समय लग रेला है वो टी वन है और इस केस में जो समय लग रेला है वो टी टू है। तो टी वन का मान अपन कैसे लिखेंगे, टी वन है थीटा कोण पर, थीटा कोण पर, तो ये हो गया two U sine theta by g, ठीक है। फिर हमने कहा समय जो टी टू है ये कब आया है, जब हमने प्रक्षेप का कोण कितना लिया 90 माइनस थीटा, तो ये आ गया two U sine ninety minus theta upon g. इसको आप ऐसे लिख सकते हैं two U cos theta by g, sine ninety minus theta. अब इनका गुणनफल हमें निकालना है, तो इनका गुणा कर दो टी वन टी टू का, तो T one into T two is equal to दो और दो चार, U square sine theta cos of theta, sine theta cos of theta upon में जी स्क्वायर, अपॉन में जी स्क्वायर, जी इंटू जी, दो बार जी है। अब तो बस कैलकुलेशन है जिसमें आप एक्सपर्ट हो बेटा, कैलकुलेशन आप मेरे से बेहतर करते हो। इनफैक्ट कैलकुलेशन करना मैंने आपसे ही सीखा था, कहां पर, पीपल के पेड़ के नीचे, याद है, भूल गए। तो देखो हम इसको अगर रीअरेंज करके लिखें तो मैं इसको ऐसे लिख लेता हूं, you square, you square, two इधर लगा लिया और टू इधर ले लिया, two sine theta cos of theta upon g square. तो जी को भी मैं ऐसे लिख देता हूं, g into g, g into g. तो देखो T one into T two, T one into T two बराबर हो गया किसके, two U square, U square sine two theta upon g into g. अब आप अपनी खुद की, खुद की पर्सनल, पर्सनल आंखों से देखना बेटा ये क्या लिखा हुआ है। सर ये तो लिखा है U square sine two theta by g, ये तो परास होवे है, ये तो रेंज होवे है। उनका यस ये रेंज होती है। तो T one into T two, T one into T two का मान हो गया two into R by g. ऐसा कोई ऑप्शन होगा तो आंसर हो जाएगा, और अगर कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है बेटा तो भी आंसर, आंसर यही होगा बेटा।
देख लेते हैं, आइए। टू आर बाई जी, ठीक है। अब देखो कभी कैलकुलेशन में कुछ प्लस माइनस हो जाए जल्दीबाजी में तो परेशान मत होना, है ना। आंसर इधर देखो, खोपचा इधर दिखा रहा हूँ, यहाँ खोपचे में आंसर लिखे रहते हैं, इसलिए कि मान लीजिए कभी हमने कोई सवाल आपको होमवर्क दिया, अब आंसर ही नहीं पता, तो ये आंसर आपको यहाँ लिखे मिल जाएंगे PYQ के। मैं दिखाऊं, मैं दिखाऊं, अभी मुझे नहीं दिख रहा, दिख गया, दिख गया, डी डी, है ना। अब वापस आ जाता हूँ नीचे, छुप जाओ, चलो ठीक है, ऐसा। तो ये यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट था, इसको याद रखने का। तुम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे सुबह। अब ये बिल्कुल ऐसा ही सवाल है बेटा, ये होमवर्क है आपका। एक सवाल हमने करवा दिया, एक सिमिलर सवाल आपको करना है। फिर से वही बात है, दो कण एक ही बिंदु से यू चाल से प्रेक्षित किए जाते हैं जिससे उनकी आर बराबर है, परास बराबर है, किंतु अधिकतम ऊंचाइयां H two, H one, H two हैं। तो बेटा ये भी वही कहानी है कि एक बार प्रक्षेप कोण कितना होगा, थीटा थीटा होगा, और दूसरी बार जो प्रक्षेप का कोण है वो कितना होगा, 90 माइनस थीटा होगा, 90 माइनस थीटा होगा, तभी परास बराबर होंगी। तो एक बार आप एच मैक्स लिखोगे, एच मैक्स पहले केस के लिए, तो ये हो गया U square sine square theta by two G, और दूसरी बार जब अपन फेंकेंगे किस कोण पर, 90 माइनस थीटा पर, ये कब फेंका गया, ये थीटा पर फेंका गया, तो ये हो गया यू स्क्वायर साइन स्क्वायर 90 minus theta upon two G. ठीक है, ऑप्शन से समझ में आ रहा है कि हमें एच वन एच टू का गुणा करना है, एच वन एच टू का गुणा करना है, गुणा करना और फिर थोड़ा सा मैनिपुलेशंस करना, अपना दिमाग लगाना, आंसर आपको प्राप्त हो जाएगा। और आंसर क्रॉस वेरीफाई करना तो इस खोपचे में जाना, खोपचे में आंसर लिखा हुआ है दोस्त। हम आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल, अगला सवाल, एक कण चाल भी बराबर इतने से धनात्मक एक्स दिशा में चल रहा है तो टी बराबर टॉ पर कण की चाल क्या होगी। अब देखो बेटा, हमने जो संबंध पढ़ा है, एक तो हमने पढ़ा है v बराबर D S by D T, v बराबर डी एस बटे डी टी ऐसा पढ़ा है। दूसरा ये संबंध किस किस में है, विस्थापन वेग और समय में, विस्थापन वेग समय में सबसे महत्वपूर्ण। देखो दो ही तो रिलेशन है बेटा। और दूसरा क्या है, ए बराबर डी वी बटे डी टी, त्वरण क्या होता है, वेग के परिवर्तन की दर। इन्हीं दो समीकरणों से पूरी काइनेमेटिक्स पढ़ी जा सकती है। जो गति के समीकरण है वो भी यहीं से मिल जाएंगे, और जहां पर गति के समीकरण लागू नहीं है उस प्रकार की गति में भी यही चीजें मान्य हैं। तो ये संबंध है ए में, वी में और टी में। ठीक है, अब देखो हमें ये जो संबंध दिएला है, ये संबंध हमें दिएला है, इसमें टी नहीं है, टी नहीं है, तो इन दोनों समीकरण की सहायता से हम टी को गायब भी कर सकता है। क्या कर सकता है, टी को गायब कर सकता है। इनका आप भाग दे दो, इसको हमने कहा समीकरण एक, इसको हमने कहा समीकरण दो, समीकरण दो में समीकरण एक का भाग दे दो तो हमें ए बराबर मिलेगा ए ऐसे मिल जाएगा, ए बटे वी, ए बटे v is equal to who who D V upon D S कह लो या डी एक्स कह लो। तो अंततः बेटा याद रखना, देखो यहाँ पर एक पॉइंट आके हम सवाल करने गए थे, लेकिन हमें थ्योरी का एक पॉइंट मिल गया कि ए बराबर कितना हुआ, ए बराबर हुआ v d v upon D S, v d v upon D S. सवाल फुल फुर्ती में किया करो बेटा, है ना, लेकिन ऐसा नहीं कि जल्दबाजी के चक्कर में गलती कर दो, पता चले सवाल आसान है, सवाल आता था, जल्दबाजी कहते ना, जल्दी का काम शैतान का, शैतान का, तो शैतानों वाले काम नहीं करना है। कि ऐसा होता है, सबके साथ होता है। मैं भी जब पढ़ाई करता था, है ना, एग्जाम देता था, तो कई बार आसान सवाल है, जल्दबाजी में हमारा सवाल सही हो जाता, आसान सवाल था, लल्लू सा सवाल था, लेकिन हमने गलत कर दिया। तो जहां हमें प्लस चार मिलने चाहिए थे वहां माइनस वन मिल जाएगा। अब और सभी लोगों ने वो सही किया होगा तो मेरी रैंक तो कितनी पीछे हो गई भैया, मुझे पांच नंबर का नुकसान हो गया। एक तो मेरे जो चार आते वो चले गए और जो आए हैं उसमें से एक और कट गया। तो बेटा ध्यान देना, ठीक है, जल्दबाजी के कारण सवाल गलत नहीं करना। तो इस रिजल्ट को याद रखना है, ये बेसिकली ए भी और विस्थापन में संबंध है, ठीक है। तो देखो यहां पर अपने पास ये सब लिखा हुआ है, मैं ये कामा करता हूं, इसको लिख लेता हूं, v is equal to b into root x. मेरे दिमाग में कहां से आया कि मैं ऐसे समय को गायब करूं? बेटा मैंने इस समीकरण को देखा और देखता रहा, मैंने देखा इसमें समय नहीं है, तो हमें समय को गायब करना पड़ेगा। हमारे पास ये दो मेन समीकरण है, हमने इनको भाग दे दिया, हमने सोचा समय कैसे गायब होगा, भाग दे दिया, समय संपला, मतलब समय गायब हो गया भाई। अब अपन खेल लेंगे, अब अपन खेल लेंगे, ठीक है। जैसे विस्थापन, यहाँ एक्स लिखा है ना, तो परेशान मत होना सर आपने एस लिखा है, एस हो, एक्स हो, वाई हो, सब क्या है, विस्थापन है, ठीक बा, ओके। चलिए इसका वर्ग कर लो, तो v square is equal to b square into x. वैसे इस सवाल को हम और दूसरे तरीके से भी कर सकते थे, लेकिन यहीं से कर लो, ये व्यापक तरीका है। अब हम इसका अवकलन कर देते हैं, क्या कर देते हैं बेटा, डिफ्रेंशिएशन, डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं। हमें कण की चाल चाहिए, तो कण की चाल चाहिए टी के पदों में, आई आई ओ, तो हम त्वरण निकाल लेते हैं कितना आ रहा है, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, वेग का अवकलन करेंगे तभी तो त्वरण आएगा, ठीक है। तो ये वेग है, हम समय के सापेक्ष इसका अवकलन करने जा रहे हैं, तो we square का अवकलन टू we हो गया, फिर v का अवकलन करेंगे t के सापेक्ष तो d v upon d t, बेटा यहाँ बी स्क्वायर नियत है और x का अवकलन हो गया डी एक्स बटे डी टी। डी एक्स बटे डी टी क्या होता है भैया, वेग होता है, वेग होता है, ये भी क्या है, वेग है, सल्टा दो। तो यहाँ से d v upon d t, इसको हमने लिखा ए, ए का मान कितना आ गया, बी स्क्वायर बाय टू आ गया। हमने कहा अरे यार ये तो मोगैम्बो खुश हुआ।
मैं मोगैम्बो और मैं यहाँ पर खुशी हुआ, क्यों? क्योंकि यहाँ जो त्वरण आया है वो नियत है, त्वरण आया है बेटा वो नियत है, और अगर त्वरण नियत है तो हमें अधिकार प्राप्त है, अधिकार प्राप्त है इस दुनिया में कि हम गति के समीकरण लगा सकते हैं। तो हमें ज्ञात क्या करना है? चाल, चाल गति के समीकरण लगा दो। तो हम क्या लिखेगा? V is equal to U plus A T, V बराबर U plus A T, ठीक है। हम्म, अ, अ, औ। तो प्रारंभ में कण कहाँ है? T बराबर जीरो पर मूल बिंदु पर है, मूल बिंदु पर x जीरो होता तो प्रारंभिक वेग कितना हो गया? जीरो। सर कैसे पता किया, कैसे पता किया, एक बार और बताओ। हमने कहा देखो हमें प्रारंभिक वेग निकालना है, प्रारंभिक वेग, तो x की जगह प्रारंभिक स्थिति रखो। प्रारंभ में t बराबर जीरो पर कण कहाँ है? मूल बिंदु पर है। T बराबर जीरो पर कण मूल बिंदु पर है, अर्थात x की जगह कितना रखोगे? जीरो, तो v का मान कितना आ गया? जीरो आ गया। V का मान कितना आ गया? जीरो। तो प्रारंभिक वेग कितना है? जीरो। त्वरण कितना आया है? बी स्क्वायर अपॉन टू। समय कितना लेना है? टाउ। समय कितना लेना है? टाउ। तो v बराबर कितना आ गया? B square tau upon two. मुझे उम्मीद है, उम्मीद है, उम्मीद है, उम्मीद है ऑप्शन ऐसा होगा, और ऑप्शन है, यही अपना आंसर हो जाएगा। आपको आवाज आवाज सब कुछ चकाचक आ रही है ना भाई, कोई दिक्कत तो नहीं? नहीं सर कोई दिक्कत नहीं, सब चंगा है, सब चंगा है। चलिए अगला सवाल। अच्छा, किसी बच्चे को इसमें कंफ्यूजन हो सकता है, तो देखो सिंपल सी बात है, प्रारंभिक वेग u बराबर क्या होता है? U क्या होता है? U होता है t बराबर जीरो पर वेग, ठीक है। अब हमें t नहीं दिया है, विस्थापन के पदों में सवाल दिया है, तो t बराबर जीरो पर x बराबर कितना है? जीरो है, ठीक है। तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि x बराबर जीरो पर जो कण का वेग है वही प्रारंभिक वेग है, तो v is equal to b into root x की जगह रखा जीरो, तो v का मान कितना आ गया? V x को जीरो रख दिया तो वास्तव में v क्या बन गया? U, प्रारंभिक वेग। तो प्रारंभिक वेग u बराबर कितना हो गया? जीरो, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पर जीरो रखा। तो ये कॉन्सेप्ट इससे संबंधित और ये हल। चलिए बच्चों अपना अगला सवाल, अगला सवाल यो से आपकी स्क्रीन पर, स्क्रीन पर, ठीक है। एक कण का वेग v बराबर के आई कैप, हम्म, हम्म, इसमें तो यार ये कुछ गड़बड़ है। इस कण के पथ का व्यापक समीकरण क्या होगा? मेरे हिसाब से बेटा ये बाई आई कैप होना चाहिए, बाई आई कैप होना चाहिए। देखते हैं, सॉल्व करके देखते हैं। कण का वेग इतना दिया है और हमें पथ का समीकरण निकालना है, तो कण का जो वेग है वो इतना है, ठीक है। तो देखिए आ, अपन एक्स दिशा का वेग लिखें, एक्स दिशा का वेग कण का वेग की दर से, इस दर से चल रहा है, कण का वेग की दर से चल रहा है, ये क्या लिखा है? तो देखो we x अगर अपन लिखें we x, तो इसका मान कितना हो गया बाई, बाई। और अगर हम वी बाई लिखें वी बाई, तो इसका मान कितना हो गया, बाई दिशा का वेग कितना हो गया, के भी लगा दो बेटा, है ना, के क्या है, नियतांक है, तो ये मान हो गया के इंटू एक्स हो गया, के इंटू एक्स। अब एक्स दिशा का जो वेग है वो अपन लिखेंगे D x upon D T, तो d x upon d t is equal to K into Y हो गया, और यहाँ से हम लिखेंगे D Y upon D T, वो कितना हो गया, K x into D T, K x into D T हो गया। अब अपन एक काम करते हैं, इन दोनों समीकरणों को भाग दे देते हैं, इन दोनों समीकरणों को क्या कर देते हैं बेटा, भाग दे देते हैं। तो हमें यहाँ से मिल जाएगा डी वाई, ये समीकरण एक, ये समीकरण दो, और हम समीकरण दो में एक का भाग दे रहे हैं, दो बटे एक कर रहे हैं बेटा, ध्यान देना, दो बटे एक कर रहे हैं। तो जल्दी जल्दी come on come on come on. तो d y upon d x, d y upon d x is equal to इधर K into X into D T divided by K into Y. अच्छा डी टी फिर यहाँ क्यों लिखा, डी टी मत लिखो बेटा, डी टी इधर लिखा हुआ है ना ऑलरेडी, तो यहाँ से डी टी हटाओ, डी टी हटाओ। हम्म, अरे जादूगर आदमी, भाग दो। तो डी टी डी टी कट गया, डी टी डी टी कट गया, के के कट गया, इधर बचा है एक्स, इधर बचा बेटा वाई, इधर बचा वाई, ठीक है। अब इसको मैं रीअरेंज कर लेता हूं, तो ये हो गया y into d y is equal to X into d x, इसका समाकलन कर दो, ये सिंपल सा अवकल समीकरण जैसा आ गया, ये y square upon two is equal to X square upon two plus constant, plus constant. तो समीकरण आंसर कौन सा आ गया, डी डहली, X square is equal to Y square plus something constant. आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, Y square is equal to X square plus two C, plus two C, ठीक है, कौन टू सी मतलब कांस्टेंट, ठीक है। तो देखो ये वेग दिया था, एक्स का ये वेग है, वाई का ये वेग है, तो हमने एक्स का वेग एक्स लिखा, वाई का वेग लिखा, फिर पथ का समीकरण चाहिए तो हमने टाइम को गायब कर दिया। जब भी हमें प्रक्षेप पथ का समीकरण चाहिए होता है बेटा आप टाइम गायब कर दो, एक एक्स दिशा का समीकरण एक वाई का, एक एक्स का एक वाई का, दोनों से मिला के टाइम को गायब कर दो, आपकी जिंदगी आम जिंदगी से मेंटोस जिंदगी हो जाएगी, ठीक है। आपको एक्स और वाई में संबंध मिल जाएँगे बेटा। तुम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे सुबह सुबह। चलिए चलिए चलिए, अब देखो अगला सवाल, एक पिंड को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका जाता है, निम्न में से कौन सा ग्राफ समय के साथ सही दर्शाता है?
एक पिंड को ऊर्ध्वाधर ऊपर फेंका जाता है, इनमें से कौन सा ग्राफ समय के साथ वेग को सही दर्शाता है? तो देखो बेटा होता क्या है, जब हम कण को ऊपर फेंकते ऊर्ध्वाधर ऊपर, समझना समझना, ऊर्ध्वाधर ऊपर फेंकते तो हमने फेंका, वेग घटता है घटता है घटता है घटता है घटता है, हाईएस्ट पॉइंट पर जीरो हो जाता है, फिर वो नीचे आता है नीचे आता है और फिर वेग बढ़ता है, मतलब चाल बढ़ती है, लेकिन ऋणात्मक में, ऋणात्मक में। तो देखो प्रारंभ में, प्रारंभिक पॉइंट पर वेग सबसे ज्यादा होगा, ठीक है, फिर उसके बाद ये वाला आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद वेग, हम चाल की बात कर लेते हैं, चाल घटी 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 जीरो हो गई, जीरो हो गई, फिर कण नीचे आने लगा तो चाल बढ़ी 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 बढ़ी, लेकिन नेगेटिव में, लेकिन नेगेटिव में, ठीक है। तो इस प्रकार से ग्राफ बन जाता है। ये वेग के लिए सही ग्राफ है, अगर चाल के लिए पूछा तो ये वाला ग्राफ चाल के लिए हो जाता, चाल के लिए चाल ऋणात्मक नहीं होती है, चाल के लिए ये सही होता, वेग के लिए बेटा ये सही है, ठीक है। ये तो महागलत है, प्रारंभिक वेग जीरो है, भैया प्रारंभिक वेग जीरो है तो कण ऊपर जाएगा कैसे? और ये तो सुपर महागलत है, हम लौट के वापस आ गए समय में, आगे गए फिर समय में वापस लौट आए, शक्तिमान थोड़ी ना है बेटा हम। तो ये ग्राफ प्रारंभिक वेग अधिकतम, अपन देखो ऐसे देख लो कि कण लिया फेंक दिया, किससे? प्रारंभिक चाल यू से, जब तक यू नहीं दोगे कण ऊपर नहीं जाएगा, कण ऊपर गया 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 गया, अभी यू घट रहा है घट रहा है, यहाँ पर v का मान कितना हो गया, वेग कितना हो गया, जीरो। अब कण नीचे आएगा, इसका चाल बढ़ेगा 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 बढ़ेगा, लेकिन नीचे की दिशा में बढ़ रहा है बेटा, नेगेटिव में बढ़ रहा है। तो C option will be the correct answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। अब देखो प्रक्षेप का समीकरण निकालना बेटा आपको आता है, ऐसा सिमिलर हमने सवाल किया है कि करवा दूं ये भी, चलो कर लो। एक प्रक्षेप पथ को निश्चित प्रारंभिक वेग यू एक्स का मान लिखो कितना है, वन है, यू वाई का मान लिखो कितना है, दो है, ठीक है, जी का मान दस है, जी वाई दिशा में होता तो ए वाई का मान कितना, माइनस दस, माइनस दस, माइनस जी ले लो या माइनस दस ले लो, एक ही बात है, ठीक है। प्रक्षेप पथ का समीकरण हमें बताना है, यू एक्स बराबर कितना है, वन, ठीक है। तो देखो बेटा हम एक्स दिशा का समीकरण S X is equal to कितना लिखते हैं, यू एक्स इंटू टी और प्लस हाफ, ये तो जीरो हो जाता है एक्स इंटू टी स्क्वायर, तो ए एक्स का मान कितना है बेटा, जीरो है, जीरो है, ठीक है। तो एक्स दिशा का विस्थापन हम लिखें तो ये वन इंटू टी हो गया, वन इंटू टी हो गया, ए एक्स कितना होता है बेटा, जीरो, एक्स दिशा का त्वरण जीरो होता है। हम वाई दिशा का विस्थापन लिखें तो S Y is equal to U Y into T plus half A Y square, यही होता है। तो वाई दिशा का विस्थापन हमने ये लिखा, यू वाई का मान कितना है दो इंटू समय कितना है समय कितना बेटा, टी, माइनस हाफ ए दस, ए बाई का मान दस into T square, T square. अब देखो ये एक्स दिशा का समीकरण आ गया, ये वाई दिशा का समीकरण आ गया, दोनों में समय है, क्या है बेटा समय। अब बस समय को गायब कर दो, प्रक्षेप पथ का समीकरण चाहिए ना, तो हमने एक्स दिशा का समीकरण लिख लिया, वाई का लिख लिया। अब बस क्या करो, इनमें से टी को गायब कर दो, टी को गायब कर दो तो हमें एक्स और वाई में संबंध मिल जाएगा। तो यहाँ से आपको सीधे सीधे दिख रहा है कि जो टी का मान है वो एक्स के बराबर है, तो हम टी की जगह एक्स लिख देंगे। तो y is equal to two, two T की जगह क्या लिख दो, एक्स लिख दो, माइनस ये कितना बचा फाइव, टी की जगह क्या लिख दो, एक्स स्क्वायर लिख दो। ढूंढ लो, ढूंढ लो। हा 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 हा, मोगैम्बो खुश नहीं, बहुत खुश हुआ। ए सेकंड वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो प्रक्षेप पथ के समीकरण के लिए देखो कहानी वही है, एक्स के लिए अलग खेलो, वाई के लिए अलग खेलो। अब प्रक्षेप पथ का समीकरण चाहिए तो टाइम को गायब कर दो दोनों समीकरण से, आपको आंसर रत्न मिल जाएगा बेटा, आंसर मिल जाएगा। चलिए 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 चलिए, चलो चलो, अब अपन चलते हैं बल की कहानी पर। वो अब वो क्वेश्चन जो था अपन सिमिलर क्वेश्चन वैसा कर चुके हैं, ठीक है। चलो मैं होमवर्क दे देता हूँ, आंसर भी लिखा है नीचे। आप कहो कि सर जी आपने छोड़ दिया, वो वाला छोड़ दिया, ठीक है। ये आपका होमवर्क है। तो आपको बेसिकली क्या करना है, परास निकालना है, परास निकालना है। R is equal to U square sine two theta by G निकालना है, ठीक है। और आर को अधिकतम होने के लिए, आर मैक्सिमम होने के लिए बेटा थीटा का मान कितना होना चाहिए, 45 डिग्री होना चाहिए। तो आर मैक्स मैक्सिमम परास का मान कितना आ गया बेटा, ये आ गया U square by two G, ठीक है। ये परास है, ठीक है। तो वो रेडियस का काम करेगी। अपन गोली चला रहे हैं, गोली चला रहे हैं या कोई फाउंटेन लगा हुआ है मान लीजिए यहाँ से, ठीक है। अब इससे गोली चला रहे हैं सभी संभव दिशा में, तो कोई गोली ऊपर गई, ऊपर जाके सीधे नीचे आ गई, कोई गोली इधर गई इधर गिरी, कोई गोली इधर गई इधर गिरी। जो गोली सबसे दूर जाके गिरेगी वो कितने कोण पर फेंकी गई होगी, 45 पर, ठीक है। यहाँ तो इस प्रकार से इतने पूरे भाग में गोलियां गिरेंगी, गोलियां गिरेंगी बेटा। और ये जो दूरी है ये जिसे अपन परास कह रहे हैं, इसके लिए हमें आर मैक्सिमम मिलेगा। तो जो परास है बेटा, ये आर है परास, ये किसके बराबर हो जाएगा, ये त्रिज्या आर किसके बराबर हो गया, रेंज के। इस वृत्तीय भाग की ये आर क्या है बेटा, त्रिज्या।
ठीक है, करना, सॉल्व करना होमवर्क है बेटा, ये मैंने हिंट दिया है। अब चलो बल, बल के बारे में पहले छोटी-छोटी बातें अपन देख लेते हैं। बल क्या करता है, जब हम किसी वस्तु पर बल लगाते हैं, बल लगाते हैं तो बल क्या करता है, उस वस्तु की गति की अवस्था को बदल देता है या बदलने का प्रयास करता है। किसी भी वस्तु पर हम बल लगाते हैं तो उसकी अवस्था को बदल देता है या बदलने का प्रयास करता है। ठीक है, हमने इस पर बल लगाया, बोतल पर, बोतल पर बल लगाया, ऐसे करके बोतल चलने लग गई, बोतल चलने लग गई। अब हम एक पहाड़ पर बल लगा रहे हैं, पहाड़ पर, तो पहाड़ नहीं चला। तो बल ये तो गति की अवस्था को बदल देता है या कोशिश तो करता ही करता है। तो बल वह बाह्य कारक है जो किसी वस्तु की अवस्था, स्थिति, आकार, आकृति में परिवर्तन करता है या परिवर्तन करने का प्रयास करता है। वस्तु की गति की अवस्था, वस्तु की गति की अवस्था का सीधा सीधा संबंध होता है वेग से। वेग से हम कहें वस्तु की गति की अवस्था बदल दिया मतलब वेग बदलना। कोई रखी थी, धक्का दिया, चल पड़ी, अवस्था बदल गई। कोई चीज चल रही थी, ब्रेक लगा दिया, रुक गई, अवस्था बदल गई। ठीक है, कोई इधर जा रही थी, हमने बल लगाया, मुड़ गई, है ना। मोटरसाइकिल से जाते हो, चल रहे हो, चल रहे हो, अब हैंडल घुमा देते हो, बल लगाते हो हैंडल पर, मुड़ जाती है, वेग बदल गया, वेग बदल गया। ठीक है, तो ये कुछ छोटी छोटी चीजें हैं, एक बार फटाफट देख लो। बल प्रकृ-, जो प्राकृतिक बल हैं, नेचुरल फोर्स हैं, ये चार प्रकार के होते हैं। एक गुरुत्वीय बल, एक विद्युत चुंबकीय बल, एक नाभिकीय बल। नाभिकीय बल को दो भागों में बांटा गया, एक शक्तिशाली नाभिकीय बल और एक दुर्बल बल। एक क्या होते हैं बेटा, दुर्बल बल होते हैं। तो इन चार भागों में इनको बांटा गया है। ठीक है, तो ये सब शक्तिशाली हैं तो ये सबसे ज्यादा स्ट्रांग भी यही होते हैं, ये सबसे ज्यादा स्ट्रांग होते हैं और गुरुत्वीय बल सबसे ज्यादा वीक होते हैं, ये सबसे ज्यादा कमजोर हैं। सबसे ज्यादा कमजोर कौन से होते हैं, गुरुत्वीय बल होते हैं। ठीक है, अब देखो अगर हमने किसी वस्तु पर बल लगाया, बल लगाया, बल स्पर्शीय है। स्पर्शीय होने का मतलब होता है वस्तु के वेग की दिशा के अनुदिश। मान लीजिए वस्तु इधर जा रही थी, अब हम बल या तो इसकी दिशा में लगा दें। दूसरा कहानी क्या हो सकता है कि वस्तु इधर जा रही है, वस्तु इधर जा रही है, भी वेग से हमने बल लगाया इसके दिशा के विपरीत, इधर बल लगाया, तो बेटा बेसिकली ये चाल को बढ़ाएगी और एक चाल को कम करेगी, चाल को कम करेगी। तो स्पर्शीय बल क्या करते हैं, वेग का, वेग का परिमाण, परिमाण जिसे अपन क्या कहते हैं, चाल कहते हैं, चेंज करते हैं, चेंज करता है। देखो वेग बदलना है तो दो तरीके हो सकते हैं। वेग सदिश राशि होती है और किसी भी सदिश को आप कैसे लिखते हो, सदिश को ऐसे लिखते हो, सदिश बराबर क्या, परिमाण, परिमाण इंटू दिशा, परिमाण इंटू दिशा।
अब हमें सदिश बदलना है तो या तो परिमाण बदल दो या दिशा बदल दो, परिमाण बदल दो या दिशा बदल दो, ठीक है, या दोनों भी बदल सकते हो, ठीक है। तो परिमाण कब बदलेगा, है ना, जो बल है, जो वेग है, ठीक है, वेग है, वेग सदिश राशि है तो वेग का परिमाण होगा, दिशा लगेगा, दिशा होगा। तो हम कहेंगे अगर बल स्पर्शीय है तो वेग का परिमाण बदलेगा। इस केस में वस्तु इधर जा रही है, बल भी इधर लगा दिया, इसकी चाल बढ़ गई। इस केस में बेटा चाल कम हो जाएगी, वस्तु इधर जा रही है, अब विपरीत बल लगाया तो चाल इसकी बेटा कम हो गई, ठीक है। और दूसरे जो अभिलंबीय बल होते हैं, अभिलंबीय बल ये दिशा बदलते हैं, दिशा चेंज करते हैं, दिशा चेंज करते हैं, ठीक है। तो कोई वस्तु कहाँ जा रही थी, इधर जा रही थी, इस दिशा में, किस चाल से, भी चाल से। हमने बल इसके गति के लंबवत लगा दिया, मान लीजिए यहां लगा दिया, ठीक है। तो इधर बल लगाया तो बेटा ये अब सीधा नहीं जाएगा, बल लगाने के कारण बेटा इसकी दिशा बदल जाएगी, दिशा बदल जाएगी, इधर जाने लगेगा, ठीक है। चूंकि बल लंबवत है तो दिशा चेंज करते हैं, परिमाण नहीं, परिमाण नहीं, ठीक है। अच्छा, ये वाला दिशा भी बदल सकता है, ये वाला दिशा भी बदल सकता है, ठीक है, क्योंकि देखो बल इधर है तो वस्तु इधर गई, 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 कहीं ना कहीं वस्तु जाके विराम में आ जाएगी और फिर रेस्ट में भी आ सकती है, फिर इधर रेस्ट विराम में आ गई, फिर इस तरफ चल पड़ी, इस तरफ चल गई। तो जैसे कि इसमें होता है जब हम वस्तु को ऊपर फेंकते हैं, ऊपर फेंकते हैं, हमने वस्तु को कहाँ फेंका, ऊपर, तो यहां पर जो बल लगता है वो बल होता है बेटा भार, एम जी, एम जी। तो वेग पहले ऊपर, वस्तु ऊपर जा रही थी, ऊपर जा रही थी, ऊपर जा रही थी, फिर इधर आ जाती है, ठीक है, इधर आ जाती है। तो ये दिशा इन द सेंस कि 180 से घुमा देता है, है ना, ऐसे नहीं कि भटका नहीं देता है कि पहले इधर जा रही थी इधर चला जाए, इधर चला जाए, ठीक है। अभिलंबीय बल होगा, अभिलंबीय बल होगा तो वो क्या करेगा बेटा, कण को मोड़ देगा किसी भी दिशा में, ठीक है, ऐसा। तो दो प्रकार के बल होते हैं, स्पर्शीय बल होते हैं, ये सामान्यतः क्या करते हैं, परिमाण बदलते हैं, किसका, वेग का, जिसे हम चाल कहते हैं, और अभिलंबी बल क्या करते हैं बेटा, दिशा बदलते हैं, दिशा बदलते हैं। अब देखो बलों को और भागों में बांटा है, गैर संपर्क बल, गैर संपर्क बल, तो इसमें टाइम पास की जरूरत नहीं है। संपर्क बल वो होते हैं जब दो वस्तुएं संपर्क में आती हैं तब लगता है, तब लगता है, जैसे नॉर्मल रिएक्शन, नॉर्मल रिएक्शन, अभिलंब बल, अभिलंब बल नाम सुना ही होगा।
अभिलंब बल सवालों में इस नाम का उपयोग कर लेते हैं। अभिलंब बल हो गया, घर्षण हो गया, घर्षण हो गया। तो ये कब लगता है? जब वस्तुएं संपर्क में हैं। गैर संपर्क में मतलब जब वस्तुएं संपर्क में नहीं भी हैं, दूर से ही लग रहा है, दूर से ही लग रहा है। जैसे हमने कहा एक आवेश क्यू वन है, एक आवेश क्यू टू है, ये संपर्क में नहीं है, एक दूसरे से बहुत दूर दूर रखें, बहुत दूर दूर रखें, तो भी इनके बीच बल लगता है, ठीक है। दो द्रव्यमान ले लो, एक द्रव्यमान एम वन है, एक द्रव्यमान एम टू है, बहुत दूर दूर रखें, इनके मध्य जो बल लग रहा है वो भी गैर संपर्क बल है, चुंबक के बीच लगने वाला बल है ना। अब देखो पृथ्वी और चांद के बीच में लगता है बल, गुरुत्वाकर्षण बल, संपर्क नहीं है। ये देखो पेन को हमने छोड़ा, नीचे गया, पृथ्वी ने खींच लिया, क्या पृथ्वी के संपर्क में है? नहीं है, तो गुरुत्वीय बल गैर संपर्क बल हो गया। तो ऐसे बहुत सारे उदाहरण हुआ करते हैं। मेन चीज यही है कि जो संपर्क बल होगा, जो संपर्क बल होगा उसमें वस्तुएं संपर्क में होंगी, और गैर संपर्क बल होगा तो उसमें वस्तुएं संपर्क में नहीं होंगी, एक दूसरे को टच नहीं कर रही होंगी। तुम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे। न्यूटन का पहला नियम, तो पहला नियम, दूसरा नियम, तीसरा नियम सब क्लियर होंगे बेटा। पहले नियम में अपन क्या कहते हैं, वस्तु विराम में है तो विराम में ही रहेगी, वस्तु गतिमान है तो गतिमान ही रहेगी, जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। ये पहला नियम है न्यूटन साहब का। तो किसी वस्तु की अब अगर हमें अवस्था परिवर्तित करनी है तो उस पर हमें बल लगाना पड़ेगा, ठीक है। इसे अपन जड़त्व का नियम भी कहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ नहीं है, एक बार रीड कर लो, वैसे मैंने बोल दिया, टाइम पास है ना, अपन सवाल करेंगे। जड़त्व, जड़त्व क्या होता है? यह वस्तु का गुण होता है जो वस्तु की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करता है। जड़त्व मतलब आलस, आलस, वस्तु बहुत आलसी है, आलसी है। अब वस्तु जिस अवस्था में ना उसी अवस्था में रहना चाहती है, तुम अवस्था बदलने जाओगे वस्तु उसका विरोध करेगी। इस गुण को हम क्या कहते हैं? जड़त्व। और वस्तु का जड़त्व द्रव्यमान के समानुपाती होता है। वस्तु का द्रव्यमान जितना होगा, वस्तु जितनी ज्यादा हैवी होगी उसका जड़त्व उतना ही ज्यादा होगा, है ना। कहा जाता है कि मोटरसाइकिल को ब्रेक लगा के रोकना आसान है, ट्रेन को रोकना कठिन है। क्यों? ट्रेन का द्रव्यमान ज्यादा तो उसका जड़त्व ज्यादा, तो ट्रेन चल रही है ना, चल रही है, वो रोकना नहीं चाहती, वो चलते ही रहना चाहती है। अब हमें उसको रोकना है तो हमें बहुत ज्यादा बल लगाना पड़ेगा क्योंकि जड़त्व तो ज्यादा है। मोटरसाइकिल का द्रव्यमान कम है ट्रेन की तुलना में, तो उसका जड़त्व तो कम हो गया बेटा, ठीक है। ऐसा ऐसा। अब देखो न्यूटन की गति का दूसरा नियम। हम्म, हम्म, हम्म। किसी वस्तु पर लगने वाला परिणामी बल संवेग में परिवर्तन के दर के समानुपाती होता है। F is directly proportional to dP upon dt, है ना। ये न्यूटन साहब ने कहा। फिर जब समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो कुछ कुछ कांस्टेंट आता है, तो न्यूटन साहब ने कहा इस कांस्टेंट को कितना ले लो, वन। नियम न्यूटन साहब ने दिया तो कांस्टेंट का मान भी न्यूटन साहब ने बताया, इसका मान कितना ले लिया, बल वन। तो F बराबर हो गया F सदिश is equal to D P upon D T.
D P upon D T, ठीक है। तो ये सदाबहार सूत्र है, ये सदाबहार सूत्र है बल का। एफ बराबर एम ए सदाबहार नहीं है, लेकिन एफ बराबर D P upon D T सदाबहार है। हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, F average is equal to delta P upon delta T, ये औसत बल हो गया किसी समय अंतराल में, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं। अच्छा देखिए, तो देखो एफ बराबर अपन ऐसे लिखेंगे, एफ इज इक्वल टू, समझ लो इस पर आधारित, आधारित सवाल होते हैं इसलिए मैं बता रहा हूँ, डी अपॉन डी टी, इधर क्या लिखा है पी, पी की जगह अपन क्या लिख सकते हैं, संवेग को एम इंटू वी लिख सकते हैं, एम इंटू वी। अब हमें इसका अवकलन करना है तो एफ सदिश इज इक्वल टू एम को नियत मान लो D V upon D T plus V को नियत मान लो D M upon D T. अवकलन ऐसा ही करते हैं बेटा, अवकलन ऐसा ही करते हैं। तो ये सदाबहार सूत्र है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट सूत्र है बेटा, ये बल का संपूर्ण सूत्र है, ठीक है। अब यदि अपन कहें, यदि अपन यहां पर लिखें कि द्रव्यमान नियत है, इफ, इफ नहीं, यदि, यदि अपन मातृभाषा वाले हैं, यदि द्रव्यमान नियत है, मास नियत है, मास कांस्टेंट है बेटा, तो अगर m नियत है तो डी एम बटे डी टी का मान कितना हो गया बेटा, जीरो हो गया, ठीक है। डी एम बटे डी टी जीरो हो गया तो एफ सदिश बराबर बचा है m into D V vector upon D T, और D V upon D T को क्या कहते हो, क्या कहते हो मित्र, तो आप कहते हैं sir D V upon D T होता है, D V upon, D V upon D T को हम लिखते हैं त्वरण, तो एफ बराबर एम ए। तो जरा आप बताओ एफ बराबर एम ए हमेशा मान्य है, हमेशा मान्य है क्या एफ बराबर एम ए? आप कहोगे ना लल्लर ना, एफ बराबर एम ए तभी मान्य है जब द्रव्यमान नियत हो, ठीक है, ऐसा ये हमेशा, always, this is always true, always true, ठीक है। यहां से हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि जैसे एफ इज इक्वल टू हमने कहा D P upon D T, D P upon D T, ऐसे। अब हमने कहा किसी निकाय पर एफ का मान कितना है, शून्य है, किसी निकाय पर एफ शून्य है, तो इसका मतलब हो गया D P upon D T बराबर जीरो, और D P upon D T बराबर जीरो, इसका मतलब पी नियत है। पी कैसा है बेटा, नियत, क्योंकि किसका अवकलन, पी का अवकलन शून्य है, पी का अवकलन शून्य है। भैया किसी चीज का अवकलन कब शून्य होता है, कब शून्य होता है, जब वो चीज नियत हो तब, तो पी नियत है भाई। तुम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे सुबह, आ जाओ आओ।
20 सेंटीमीटर लंबाई की मिट्टी की दीवार भेदने से ठीक पहले 20 ग्राम द्रव्यमान की एक गोली की चाल इतना है। यदि दीवार 2.5 point five into ten to the power minus two newton का औसत अवरोध लगाती है तो दीवार के दूसरे तरफ से निर्गत गोली की चाल का सन्निकट मान क्या होगा? ठीक है, औसत बल, तो एफ एवरेज अपन कैसे लिख लेते हैं, डेल्टा पी बटे डेल्टा टी, डेल्टा पी बटे डेल्टा टी, ऐसे। हम्म, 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 हम्म। एफ एवरेज का मान इतना दिया है, समय अंतराल दिएला है क्या? हम्म, समय अंतराल नहीं दिएला, दिएला है। हमें निर्गत समय में क्या ज्ञात करनी है बेटा, चाल ज्ञात करनी है। कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी बड़ी बात ना है, कोई भी बड़ी बात ना है। वैसे इसका उपयोग हमें अभी तो दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन हमको अभी क्या दिखाई दे रही है, एक दीवार, हमें एक दीवार दिखाई दे रही है। आओ मित्रों, ये है अपनी एक दीवार, दीवार है। तो देखो कैसा सीन है बेटा, एक गोली जो यहाँ पर चलना शुरू करती है एक मीटर प्रति सेकंड से, प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग, और यहाँ से आगे जाते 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 यहाँ भेद के बाहर निकल जाती है। तो हमने वेग मान लिया कितना हो गया बेटा, वी हो गया, कितना हो गया वी। अब ये दीवार कितना मंदन देगी, हम मंदन निकाल लें, दीवार ने कितना मंदन दिया होगा वो हम निकाल लें। देखो बस ये आ, क्या है, गोली है, गोली इधर जा रही, गोली इधर जा रही, तो जब गोली इधर जा रही है तो गोली पर जो बल है वो इसके विपरीत लग रहा होगा। बल कहाँ लग रहा होगा बेटा, इसके विपरीत इधर बल होगा। और औसत बल का आपको मान दिया गया है कि औसत बल इसका इतना है, तो हम त्वरण ए बराबर निकाल सकते हैं, ए बराबर हो जाएगा एफ एवरेज अपॉन एम। तो एफ का मान कितना है, two point five into ten to the power minus two, और एम का मान 20 ग्राम है, तो 20 इंटू दस की घात माइनस तीन। तो ये वास्तव में कितना आ गया, एक दशमलव दो पाँच, इसको भाग दो और ऊपर गया जीरो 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 जीरो, तो ten to the power one बचा, ठीक है। तो ये आ गया बारह दशमलव पाँच मीटर पर सेकेंड, बारह दशमलव पाँच मीटर पर सेकेंड, ये त्वरण आ गया भाई, ठीक है। अब अपन क्या लिखेगा, त्वरण आ गया, अब हम चाल लिख लेते हैं कितनी हो जाएगी, तो हम सूत्र लगा देंगे यहाँ पर v square is equal to U square plus two A S, ठीक है। हमें किसका मान ज्ञात करना है, v का, ठीक है। यहाँ पर वेग भी ए एस, यहाँ का विस्थापन ये कितना दिया है, 20 सेंटीमीटर बोले तो 0.2 मीटर, 0.2 मीटर। तो v square is equal to one square plus two A का मान कितना है बारह दशमलव पाँच और एस का मान कितना है, माइनस लगाओगे आप इसमें, है ना। बेसिकली ये मंदन है, गति के विपरीत, वेग के विपरीत त्वरण को हम क्या कहते हैं बेटा, मंदन कहते हैं, ठीक है। वस्तु इधर जा रही है, बल इधर है, तो बल के कारण जो त्वरण आएगा वो इस दिशा में होगा। एस का मान कितना है बेटा, पॉइंट टू है, तो दशमलव हटाओ, दस लाओ, दशमलव हटाओ, दस लाओ, ठीक है। तो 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 अब देखो इसको अपन काटा कूटा मचाएं तो ये एक हो गया, ये माइनस का बारह दशमलव पाँच बटे दस, ये तो मान ज़्यादा आ रिया है, टेन की पावर माइनस टू, बीस। अच्छा ये हमने पाप कर दिया बेटा, यहाँ पर पाप कर दिया, ये दो नहीं, वही तो फिजिक्स की खूबसूरती, पाप हो जाता तो पता चल जाता है। हमने कहा लो ये तो we square का मान नेगेटिव आने लगा, we square negative आ गया मतलब पाप हो गया, क्या हो गया पाप। तो दस की घात माइनस टू, तो इसका ये जो त्वरण आया है वो एक दशमलव दो पाँच ही आया है बेटा। कितना आया, एक दशमलव दो पाँच। तो वन स्क्वायर प्लस टू, इसका मान माई, आ, माइनस का, माइनस का वन पॉइंट टू फाइव और एस का मान कितना है बेटा जीरो पॉइंट टू है, दशमलव हटाओ टेन लाओ, तो एक दशमलव दो पाँच कितना हो गया ढाई, ढाई इंटू दो, ढाई इंटू दो कितना हो गया बेटा पाँच हो गया, कितना हो गया पाँच, पाँच ही हो जाएगा ना ये, एक पाँच, यस यस पॉइंट फाइव। तो इसका मान आ गया one minus zero point five, तो कितना आ गया पॉइंट फाइव, we square का मान, we square का मान पॉइंट फाइव आया। अब पॉइंट फाइव का बेटा रूट ले लो, तो पॉइंट फाइव का रूट आपको ले लेना है और आंसर ये we square का मान है, we square का, we square का मान कितना है बेटा पॉइंट फाइव आया है। वन बाय टू, मतलब इसको आप वन बाय टू लिख लो, तो मैं यहाँ लिख दूं बेटा पॉइंट फाइव को हम वन बाय टू लिख सकते हैं, तो V square is equal to one by two, तो V is equal to one by root two, one by root two, root two का मान होता है एक दशमलव चार, तो वन अपॉन एक दशमलव चार, तो देख लेना कौन सा वाला आंसर आ गया। हम आगे बढ़ते हैं, भाग देना ये ना ये सब आपको आता है। हम्म, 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 अगला सवाल, अगला सवाल देखो बेटा ध्यान से देखना। अंतरिक्ष में एक अंतरिक्षयान स्थिर अंतर्ग्रही धूल को उड़ा ले जाता है, परिमा-, परिणाम स्वरूप इसका द्रव्यमान डी एम बटे डी टी बराबर बी टी स्क्वायर की दर से बदलता है। यहाँ वी टी इसका तात्क्षणिक वेग है, तो उपग्रह का तात्क्षणिक त्वरण क्या होगा? देखो बेटा एक अंतरिक्षयान है, अंतरिक्ष में एक अंतरिक्षयान अंतर्ग्रही धूल को उड़ा ले जाता है। मान लीजिए ये कोई अपना अंतरिक्षयान है, अभी अंतरिक्ष में घूम रहा है, अंतरिक्ष में घूम रहा है, ठीक है। तो ये घूमते घूमते क्या करता है दोस्त, यहाँ आसपास जो धूल के कण हैं वो अपने अंदर चिपका लेता है एक तरीके से, ऐसा मान लो कि धूल के कण होंगे यहाँ, तो अब धूल है, आप ये मत कहना सर अंतरिक्ष में धूल कहाँ से है, सवाल में बोला है कि जो अंतर्ग्रही है उस धूल को चिपका लेता है, उड़ा ले जाता है, ठीक है। अब मान लीजिए धूल इसके साथ चिपकती जाएगी, धूल इसके साथ जुड़ती जाएगी बेटा, तो इसका द्रव्यमान बढ़ेगा, द्रव्यमान बढ़ेगा, और द्रव्यमान किस दर से बढ़ रहा है, द्रव्यमान बढ़ने की दर आपको दी गई है।
ठीक है, यहाँ वी टी क्या है, तात्क्षणिक वेग है, तो हमको क्या निकालना है, उपग्रह का त्वरण निकालना है, उपग्रह का त्वरण। अब आप बताओ यहाँ पर कोई बाहरी बल लग रहा है क्या, कोई बल लग रहा है बाहरी? आप कहेंगे नहीं, ये ग्रह है या जो भी अंतरिक्षयान है, ठीक है, ठीक है, ये स्थिर धूल है, तो अंतरिक्षयान ऐसे जा रहा है और धूल अपने साथ चिपकाते जा रहा है, चिपकाते जा रहा है, उड़ रहा है, चिपकाते जा रहा है, उड़ रहा है, चिपकाते जा रहा है, तो कोई बाहरी बल नहीं है, कोई बाहरी बल नहीं है। तो देखो अपन क्या लिखते हैं, एफ इज इक्वल टू क्या लिखते हैं, D P upon D T, D P upon D T, ठीक है। तो इस प्रक्रिया में कोई भी बेटा बाहरी बल नहीं लग रहा है। चलो हम मान रखते हैं पहले, एफ बराबर इसका मान अपन कैसे लिखेंगे, एम डी वी बटे D T plus V D M by D T, यही लिखा था अपन ने। द्रव्यमान बदल रहा है भैया, तो ये वाला सूत्र लगाना पड़ेगा हमका, ये वाला सूत्र हमका लगाना पड़ेगा। और देखो इस प्रक्रिया में किसी ने ब-, किसी ने बाहरी बल नहीं लगाया। बाहरी बल कैसे लगाएंगे, सारी की सारी बात अंतरिक्षयान और धूल के बीच हो रही है। यहाँ पर ऐसा ना कि शक्तिमान गया उड़ के बल लगा दिया, नहीं, कोई भी बाहरी बल यहाँ पर नहीं लग रहा है। इस बल का मान कितना है, शून्य। तो देखो यहां से अपन लिखें m into D V upon D T, इसको अपन ने क्या लिख लिया, ए लिख लिया, इसका मान क्या है, ए बराबर minus V D M by D T, D M by D T, ठीक है। हमें ए का मान चाहिए तो ए का मान कितना हो गया, we into D M बटे डी टी, डी एम बटे डी टी अपॉन एम, तो भी, तो भी का मान तो भी ही है, भी अपॉन भी ले लो as a function of time, ठीक है, अपॉन एम, और डी एम बटे डी टी का मान कितना दिया गया है बेटा, माइनस तो लगा लो, माइनस लगा लो भाई, माइनस लगा लो। डी एम बटे डी टी का मान कितना दिया है, बी इंटू वी स्क्वायर, समय के पदों में, समय के पदों में जो द्रव्यमान है बेटा वो भी समय के पदों में ही, समय के साथ बदल रहा है द्रव्यमान, ठीक है। तो अपना आंसर कितना आ गया फाइनली, फाइनली आ गया minus B into V as a function of time, इसकी घात तीन अपॉन एम समय के पदों में। ढूंढ लो, ढूंढ लो बेटा इसमें एम, अरे तुम ही हो, तुम ही हो जिसको हम ढूंढ रहे थे। सेकंड वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है। ये कहानी है। तुम तो ठहरे परदेसी साथ क्या। अब देखो एक और बढ़िया सवाल, बढ़िया सवाल, दो बल, अच्छा बढ़िया नहीं ये तो ऐसे ही है, दो बल पी क्यू जिनके परिमाण इतने इतने हैं परस्पर थीटा कोण बनाते हैं, यदि क्यू बल क्यू को दोगुना कर दें तो इनका परिमाण भी दोगुना हो जाता है, तब कोण थीटा का मान क्या होता है, ठीक है। अब देखो दो बल हैं, ठीक है, इनका परिणामी, ठीक है, क्या होता है, under the root A square plus B square. देखो दो सदस्यों का परिणामी होता है A square plus B square plus two A B cos of theta, ठीक है, two A B cos theta, ठीक है।
Two A B cos theta, एक दूसरे से कितना कोण बना रहे हैं, इतना कोण बना रहे हैं, ठीक है, थीटा कोण बना रहे हैं। तो इनका परिणामी अभी कितना है, R is equal to, R is equal to कितना आप लिखोगे, टू एफ का स्क्वायर प्लस थ्री एफ का square plus two into A का मान कितना है टू एफ, बी का मान कितना है three F into cos of theta, cos of theta. आप चाहो तो वर्ग कर दो तो ये हट ही जाएगा, वर्ग कर दो, कर दो, शर्माओ मत, शर्माओ मत, रूट हटा दो, वर्ग हो जाएगा। अब रूट हटा दो वर्ग नहीं हो जाएगा, वर्ग कर दो तो रूट हट जाएगा, वर्ग कर दो तो रूट हट गया, ठीक है। इसको हमने कहा एक समीकरण, समीकरण नंबर एक। अब क्या कह रहे हैं कि Q को अगर दो गुना कर देते हैं, मतलब Q कितना था थ्री एफ, इसको दो गुना कर दो तो दो into three F six F कर दो, तो जो परिणामी है वो भी दो गुना हो जाता है, परिणामी बल दोगुना हो जाता है। तो ये परिणामी बल जो R है, R है ये दोगुना हो जाता है, टू आर हो जाएगा, टू आर हो जाएगा। कब? हमने P को चेंज नहीं किया, तो P का मान कितना है टू एफ का वर्ग, Q का मान दोगुना कर दिया सिक्स एफ कर दिया, प्लस टू, टू एफ को बदला नहीं है, थ्री एफ को कितना कर दिया six F into cos of theta, into cos of theta. समीकरण दो, हमें किसका मान निकालना है बेटा, हमें थीटा का मान निकालना है, इनको भागा कर देना जोड़ जाड़ के, एफ कट जाएगा, आर कट जाएगा, थीटा का मान मिल जाएगा। निकाल लोगे ना भैया कमेंट में, आंसर खोपचे में लिखा है, मैच कर लेना, ठीक है। वर्ग करोगे ये सब काटा कूटा मच जाएगा, ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इन दोनों को बेटा भाग कर देना है, आंसर मिल जाएगा। ला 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 लू ले लो ऐसा। चलिए चलिए चलिए, लेट हो रहे हैं भैया, लेट हो रहे हैं, लेट हो रहे हैं। अब देखो ये ठीक सवाल लग रहा है, ठीक सवाल लग रहा है, आओ ध्यान दो। एम द्रव्यमान का एक कण संवेग पी से एक सीधी रेखा में जा रहा है, टी बराबर जीरो से आरंभ करके उसी दिशा में एक बल एफ बराबर के टी इस गतिमान कण पर समांतराल टी तक लगाया जाता है, तो इसके संवेग, तो इसका संवेग पी से बदलकर थ्री पी हो जाता है। ठीक है, देखो कोई वस्तु है, वस्तु है, इस पर हमने इसका संवेग था पी, अब हमने इस पर चिपका दिया बल, हमने इस पर लगाया बल, तो बल है तो संवेग बदलेगा, क्योंकि संवेग बदलने के कारण ही तो बल आया। या हमने कहा बल लगाया तो इसका संवेग बदल गया, तो बल हमने F लगाया तो संवेग इसका परिवर्तित हो गया, और किसी समय t के बाद इसका संवेग बदलकर कितना हो गया, थ्री पी हो गया, थ्री पी, ठीक है, ये फाइनल संवेग हो गया।
ठीक है, समय के बल कितने समय तक लगाया गया है, टी समय तक लगाया गया है, के स्थिरांक है, हमको टी का मान चाहिए। बल कितना दिया है, बल नियत नहीं है, बल नियत नहीं है, बल बदल रहा है, बल बदल रहा है, जैसे कि युग बदल रहा है, संसार बदल रहा है। आइए हम F is equal to क्या जानते हैं, हमारे गांव में हमको सिखाया गया कि F बराबर D P upon D T होता है, F बराबर D P upon D T, ठीक है। तो यहाँ बता देता हूँ, F is equal to, जल्दी जल्दी देखना, D P upon D T, तो F का मान कितना है बेटा, K इंटू टी है, D P, D P upon D T हो गया। डी पी तो मेरे भाई का नाम है, मेरे भाई का नाम डी पी है, तो D P is equal to इधर से के टी इंटू डी टी, इसका समाकलन कर दिया जाए भैया, तो इधर P और इधर three P, P three P, ठीक है। जीरो से समय ले लो टी, टी, तो इसका समाकलन करोगे, लिमिट पुट करोगे तो upper limit minus lower limit के ए कितना आ गया, टू पी आ गया, और यहाँ पर के कांस्टेंट है, समाकलन करो, लिमिट रखो तो टी स्क्वायर बाय टू आ गया, टी स्क्वायर बाय टू आ गया, और यहाँ से बेटा टी का मान हम निकालेंगे तो टी का मान आ गया है अंडर द रूट टू दो बार आ जाएगा, P upon K, P upon K, बेटा टी का मान निकाला रूट लेके, ऑप्शन ढूंढ लो, <laughs> P by K, C option is the correct answer, ठीक है। तो ध्यान देने का कि बल यहाँ पर समय के फलन में है तो हमें थोड़ा समाकलन करना पड़ गया। सूत्र भी वही चल रहा है, न्यूटन की गति का दूसरा नियम, नियम F बराबर D P by D T, F बराबर D P by D T, ऐसा। हम्म, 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 हम्म। अगला सवाल देखिए, एक जहाज जिसका द्रव्यमान इतना किलोग्राम है, ब्राम से इतना न्यूटन बल द्वारा तीन मीटर विस्थापित किया जाता है, जल का प्रतिरोध नगण्य है, जहाज की चाल क्या होगी? एक जहाज जिसका द्रव्यमान इतना है, ब्राम अवस्था से इतना न्यूटन बल लगाया जाता है, ठीक है। तो बेटा त्वरण निकाल लो, त्वरण F बराबर, देखो जहाज यहाँ पर जहाज का द्रव्यमान इतना है और इतना दिया है तो ये नियत है, नियत नहीं होता तो समय के फल, फलन में दिया जाता, ये मान दिया है ना द्रव्यमान का, ये नियत है, और जैसे ही हमें पता चल गया द्रव्यमान नियत है तो हमें अधिकार प्राप्त हो गया किसका, F बराबर एम ए, F बराबर एम ए। तो F का मान कितना है, पांच गुणा दस की घात चार, और M का मान कितना है बेटा, F अपॉन एम, M का मान है थ्री इंटू दस की घात सेवन। काटा कूटा मचा दिया जाए तो ये आ गया पांच बटे तीन गुणा दस की घात माइनस तीन, ये मिल गया, ठीक है। हमको क्या चाहिए, जहाज की चाल चाहिए, V square is equal to U square plus two A S, two A S, ठीक है। तो समीकरण लगा दो, V square is equal to U का मान कितना है जीरो, तो zero square plus two, A का मान कितना दिया है पांच बटे तीन इंटू दस की घात माइनस तीन, दूरी कितना दिया है तीन मीटर, तीन मीटर, काटा कूटा मचाओ, तीन से तीन उड़ गया, तो we square का मान कितना आ गया, पांच दूनी दस, दस डू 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 कि दिल परदेसी हो गया, zero point one metre per second, metre per second. This is the correct answer, this is the correct answer. ठीक है, त्वरण भैया नियत आया है, त्वरण नियत आया है, इसलिए हमें अधिकार प्राप्त हुआ गति के समीकरण का उपयोग करने का। अच्छा चलो, हम्म, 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 ठीक है, ठीक है बिटवा, ठीक है, हम आगे बढ़ रहे हैं। अगला सवाल, एक मेज पर एक कपड़ा बिछा है, इस पर कुछ तस्तरियाँ रखी हैं, मेज से कपड़े को उस पर रखी तस्तरियों को मेज पर गिराए बिना खींच लिया जा सकता है। बताओ किस नियम से? एक मेज पर एक कपड़ा बिछा है, इस पर कुछ तस्तरियाँ प्लेट रखी हैं, मेज से कपड़े को उस पर रखी तस्तरियों को मेज से बिना गिराए खींच लिया जाता है। ठीक है, समझ गए? देखा भी होगा कई जगह ऐसा कि अपन क्या करते हैं, गिलास लेते हैं, गिलास लिया, इसके ऊपर रख दिया सिक्का, गिलास के ऊपर रख दिया, एक गिलास था, इसके ऊपर पहले अपन ने एक कागज रख दिया, पेपर रख दिया, कोई ऐसे पेपर रख दिया। अब इसके ऊपर रख दिया है बेटा हमने सिक्का, इसके ऊपर क्या रख दिया बेटा, कोई सिक्का कर दिया। अब फट से हमने इसको खींच लिया, खींच लिया, सिक्का इसमें गिर गया, जड़त्व के पहले नियम से। बिल्कुल सही, हो सकता है, हो सकता है ऐसा। प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है, ये कथन भी सही है, ये कथन से सही है। न्यूटन का ये पहला नियम से हो गया, जड़त्व के नियम से, और ये तीसरे नियम से। कथन सत्य है, लेकिन इनका आपस में कोई लेना देना नहीं है। अब क्रिया प्रतिक्रिया तीसरा नियम है, उसका पहले नियम से क्या लेना देना है? तो सही स्पष्टीकरण वाली कहानी गलत है भैया। कथन वन सत्य है, कथन टू सत्य है, कथन वन कथन टू का सही स्पष्टीकरण नहीं है, तो यही आंसर हो जाएगा बेटा। कथन दोनों सही है, लेकिन एक दूसरे से कोई लेना देना ही नहीं है। हमने कहा रोहित शर्मा ने आज सेंचुरी बनाई, एक आदमी कह रहा है रोनाल्डो ने कल तीन गोल किए, एक आदमी कह रहा है आलिया भट्ट कल एयरपोर्ट पे दिखी। तीनों की क्या समानता है, तीनों में क्या मतलब कनेक्शन है? कोई कनेक्शन नहीं है। रोनाल्डो अपन अपना कहीं खेल रहा है, रोहित शर्मा अपना कहीं खेल रहा है, आलिया भट्ट अपना कहीं एयरपोर्ट पर जा रही हैं बेटा, है ना, क्या लेना देना, कनेक्शन ही नहीं है आपस में। हम्म, हम्म। न्यूटन का तीसरा नियम सब लोग जानते हैं, हर क्रिया के विपरीत और बराबर एक प्रतिक्रिया होती है। क्रिया प्रतिक्रिया बल अलग-अलग वस्तुओं पर लगते हैं। ठीक है, हमने किसी वस्तु पर बल लगाया तो वो वस्तु हम पर भी बल लगाएगी, हम पर भी बल लगाएगी। हमने उस पर लगाया वो हम पर लगाएगी। तो जो क्रिया प्रतिक्रिया है ना, अलग-अलग वस्तुओं पर, अलग-अलग वस्तुओं पर, ठीक है, ठीक है, ऐसा तो बहुत टाइम पास करने की जरूरत नहीं है। तो बल हमेशा युग्म में लगते हैं।
दो बल होंगे हमेशा, हमने किसी पर लगाया उसने हम पर लगाया, कितने बल हुए? दो। तो इस संसार में अगर हम कुल बल जोड़ें, कुल बल देखें ना, तो हमेशा इवन नंबर में होंगे, सम संख्या में होंगे, सम संख्या में, क्योंकि बल, एक बल लगाया उसका प्रतिक्रिया भी आ गया, ठीक, इस प्रकार से। अब देखो एक राशि होती है जिसे हम क्या कहते हैं, आवेग। आवेग तो अपन बहुत ज्यादा समय बर्बाद नहीं करेंगे, ऐसे लिखो आवेग, आवेग बराबर बल गुणा वह समय जिसके लिए बल लगाया गया। आवेग बेसिकली क्या होता है, बल का प्रभाव, बल का प्रभाव, इंपैक्ट ऑफ फोर्स, बल का प्रभाव, ठीक है, ये आवेग कहलाता है। तो आवेग को हम आई से प्रदर्शित कर देते हैं, एफ इंटू डेल्टा टी हो गया, तो एक पहला समीकरण, अय्यो एक सूत्र ये हो गया एफ इंटू डेल्टा टी आवेग का। और आई बराबर एफ की जगह हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एफ की जगह delta P upon delta T, delta P upon delta T लिख सकते हैं, इंटू हमने डेल्टा टी कर दिया, टी से टी उड़ गया, टी से टी उड़ गया, तो आवेग बराबर हो गया संवेग में परिवर्तन। इसे हम आवेग संवेग प्रमेय भी कहते हैं, आवेग और संवेग में संबंध, इसको अपन क्या कह देते हैं, आवेग संवेग प्रमेय, आवेग संवेग प्रमेय, आवेग संवेग प्रमेय। और सुनो, यही नहीं, हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अपन जैसे औसत अपन बल निकालें एफ, तो एफ इज इक्वल टू अपन कैसे लिख सकते हैं, I upon delta T, I upon delta T. और एफ इज इक्वल टू हम ऐसे भी लिख सकते हैं, आवेग को क्या लिख सकते हैं, मतलब वो तो यही बात हो गई, एक ही बात हो गई, इस तरीके से अपन लिख सकते हैं, ठीक है। हम हाँ ऐसे लिख सकते हैं कि कभी मान लीजिए समय छोटा है तो छोटा सा आवेग डी आई बराबर F into D T, delta T की जगह क्या लिख दिया, डी टी लिख दिया, डी टी लिख दिया। तो आवेग आई बराबर आप लिख सकते हैं integral F D T, integral F D T, ठीक है। अगर हमें ग्राफ दिया गया है किस किस के बीच में, बल के और समय के मध्य ग्राफ दिया है, बल के और समय के मध्य हमें ग्राफ दिया है, तो इसका क्षेत्रफल हमें क्या देगा, क्षेत्रफल, हम इस क्षेत्रफल की बात करें, ये हमको क्या देगा, तो देखो बेटा क्षेत्रफल अपन एरिया बराबर कैसे लिखते हैं, area is equal to integral Y dot D X लिखा जाता है। तो एरिया इंटीग्रल बाई, बाई किसकी जगह है, एफ की जगह है, और डी एक्स, एक्स की जगह क्या है, टी है, इंटीग्रल डी टी। अइला अइला ये इंटीग्रल डी टी जो एरिया है बेटा यही किसके बराबर है, आवेग के, आवेग के। तो ये जो आवेग है ये वास्तव में किसके बराबर आ गया, एफ वर्सेस टी ग्राफ का क्षेत्रफल, ग्राफ का क्षेत्रफल, ऐसा बेटा, ठीक है। चलिए एक सवाल कर लो फटाफट। एक फुटबॉलर तीन किलोग्राम की गेंद को ठोकर मारता है तो यह दस मीटर प्रति सेकंड की चाल प्राप्त कर लेती है। यदि संपर्क का समय इतना हो तो निम्न ज्ञात कीजिए। गेंद के संवेग में परिवर्तन, तो डेल्टा पी बराबर P final minus P initial, P बराबर होता है एम इंटू we, तो डेल्टा पी बराबर P final M into V final minus M into V initial, तो डेल्टा पी बराबर एम, तो हिरा मान कितना है, एम कॉमन ले लो, एम का मान है कितना पॉइंट थ्री, भी अंतिम दस है, दस है, और भी प्रारंभिक गेंद रखी थी उसको ठोकर मार रहा है रखी रखी गेंद को, तो डेल्टा पी का मान कितना आ गया, थ्री आ गया, कितना आ गया, थ्री आ गया, ठीक है। ऐसा अब हमें बल का आवेग निकालना है, बल का आवेग, तो आवेग आई बराबर होता है संवेग में परिवर्तन, तो आई बराबर भी कितना हो गया, थ्री हो गया, आई बराबर आवेग बराबर भी कितना हो गया बेटा, थ्री हो गया। अब हमें औसत बल निकालना है, तो औसत बल एफ एवरेज आप ऐसे लिख सकते हैं, संवेग में परिवर्तन बटे समय अंतराल, संवेग में परिवर्तन कितना है तीन और समय अंतराल कितना है दस, दस ये मीटर पर सेकंड नहीं है बेटा, दस मिली सेकेंड होगा, मीटर पर सेकंड, और ना ही दस सेकंड हो सकता है, दस मिली सेकेंड है। तो दस मिली सेकेंड का मतलब हो गया ten to the power minus three second, ठीक है। तो ये बल आ गया, आवेग यही निकालना है, किलोग्राम की वस्तु चाल प्राप्त कर लेती है। तो ये पहले सवाल का जवाब हुई गवा, ये दूसरा बल का आवेग, आवेग बराबर संवेग में परिवर्तन, तो हमने संवेग में परिवर्तन बेटा पहले ज्ञात कर लिया था। हाँ ऐसे हमारा एक बंगाली मित्र है, वो ऐसे बोलता है संवेग में परिवर्तन, रसगुल्ला जल खबी, ये तीसरा, এইটা ভালো হবে, डेल्टा पी अपॉन ना, इकाई वगैरह तो अपन लिखते चलेंगे, ओके, इकाई बीमाएं सब आपको आती हैं। एक सवाल देख लो, ठीक है। अच्छा ये भी देख लो, एक काम की चीज होती है, बहुत सवालों में आता है। एम द्रव्यमान की एक गेंद दीवार से भी चाल से थीटा कोण पर टकराती है तो उसी कोण पर वापस जाती है, तो आवेग होगा, तो आवेग बराबर संवेग में परिवर्तन, संवेग में परिवर्तन। तो देखो इसका वेग का हम घटक करें तो इधर वेग कितना हो जाएगा, v cos theta, v cos theta, इधर v sine theta, v sine theta, वेग के घटक कर लो। टकरा के जब ये वापस जा रही है गेंद तो फिर से घटक करो, देखो ये वाला कोण थीटा है तो ये वाला भी थीटा होगा, सिमिलरली अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, तो इधर v cos theta और इधर कितना हो गया v sine theta. तो v sine theta तो बदला नहीं, देखो दिशा भी देखना है, बे, वेग में परिवर्तन देख रहे हैं भैया हम, वेग में परिवर्तन, तो बाई दिशा का वेग तो बदला नहीं, v sine theta ऊपर, v sine theta ऊपर, एक दिशा का वेग बदल गया। देखो कैसे, चाल नहीं बदली, चाल नहीं बदली, वेग बदल गया। यहां पर वेग प्लस एक्स दिशा में, यहां पर वेग माइनस एक्स दिशा में, माइनस एक्स दिशा में। तो संवेग में परिवर्तन अपन डेल्टा पी लिखें तो अपन ऐसे लिख सकते हैं M into V final minus V initial. अरे एम से गुणा करो, अंतिम संवेग माइनस प्रारंभिक संवेग। तो delta P is equal to अपन ने एम इंटू डेल्टा वी लिखा, वेग में परिवर्तन। तो वेग में परिवर्तन कितना हुआ बेटा, एक्स दिशा में वेग बदला है तो संवेग में परिवर्तन सिर्फ एक्स दिशा में होगा, two V cos of theta, two V cos theta. और संवेग में जो परिवर्तन होता है वही आवेग होता है। अब बेटा इसमें तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है, इतने छोटे तो नहीं हो कि हम वेग में परिवर्तन बताना पड़े कि कितना है। देखो यहाँ वेग कितना था, v cos theta i cap, है ना, जैसे प्रारंभिक वेग लिखा अपन ने तो कितना हो गया v cos theta i cap. अंतिम वेग लिखा v final, तो v final कितना है, v cos theta minus i cap, minus i cap. इसमें चेंज निकालेंगे, चेंज निकालेंगे v final minus v initial, तो ये कितना आ जाएगा minus two v cos theta i cap. आगे बढ़ना है, आगे बढ़ना है, क्योंकि हमें सवाल करने हैं, सवाल करने हैं। दर्शाए चित्र में बल व समय के बीच ग्राफ दिया गया है, दस सेकंड में बल का आवेग ज्ञात कीजिए। तो देखो बल और समय का ग्राफ है, आवेग किसके बराबर होगा, तो आप कहेंगे सर आवेग बराबर होगा इसका रिया, कौन सा रिया, एरिया। एरिया निकाल लो, एरिया निकाल लो। तो ये वाला एरिया कितना हो गया, ये एरिया हो गया एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई। इसका एरिया निकाल लो, एक आयत है, याद कर लिया है, है हमने तुमको आयत की तरह, अरे शायर बन रहे हो। तो आयत का क्षेत्रफल, लंबाई दो से छह चार, ऊंचाई बीस, इसका क्षेत्रफल लिखो बेटा, ये वाला, ये वाला क्षेत्रफल लिखो। तो एक बटे दो त्रिभुज है ना, आधार, आधार कितना है छह से दस, ये चार हो गया, ऊंचाई कितनी है बीस है, काटा कूटा मचाओ, ये आ गया दस, ये आ गया चार की बिंदी चालीस, ये वाला क्षेत्रफल आ गया आठ की बिंदी अस्सी, दो से दो गया, ये आ गया बीस, तो बीस अस्सी सौ एक सौ चालीस। आवेग का कितना मान आ गया एक सौ चालीस यूनिट। सर आवेग की यूनिट नहीं बताई, तो हमने कहा देखो भैया आवेग होता है बल गुणा समय अंतराल, बल की इकाई, बल की इकाई न्यूटन होती है, न्यूटन साहब, न्यूटन, समय की इकाई सेकंड होती है, तो न्यूटन सेकंड है। ठीक है बा, ठीक है बा, ठीक है बा, ठीक है बा। अब देखो बेटा अपन सवाल करेंगे, सवाल करेंगे अलग अलग बलों के बारे में तो बेटा आप जानते हो, ठीक है, अलग अलग प्रकार के जो बल होते हैं, ठीक है, हमें कौन कौन से बल पढ़ने हैं मैं एक बार बता देता हूँ। देखो भार, भार पढ़ना है आप जानते हैं एम जी, फिर अभिलंब बल, अभिलंब बल, अभिलंब बल एन, ये जब दो वस्तुएं संपर्क में होती हैं तो उन संपर्क में आने वाली वस्तुओं के मध्य ये बल लगता है, इसलिए इसका नाम संपर्क बल है। जब वस्तुएं संपर्क में होती हैं तब ये देखो इसका सूत्र है, लेकिन ये अज्ञात होता है, इसका मान हमें ज्ञात करना होता है सवालों में। तनाव बल, तनाव बल किसमें आता है बेटा? तनाव बल होता है रस्सी में, रस्सी में, रॉड में, रस्सी में, ठीक है। और तनाव बल भी बेटा कैसा होता है? अज्ञात होता है, इसका मान भी हमें ज्ञात करना होता है सवालों में। अभिलंब बल भी अज्ञात होता है, ठीक है। तो ये तीन बल पढ़ने हैं, उसके बीच बाद आभासी बल, आभासी बल, आभासी बल। तो आभासी बल बेटा ध्यान देना कब आता है, कब आता है? जब गति अजड़त्वीय, जब गति अजड़त्वीय निकाय से देखी जाए, निकाय से देखी जाए ना। एक बार इसको बस मैं बता देता हूं, फिर अभी सवाल करेंगे ना तो अभिलंब बल कहाँ लगेगा मैं बना के बताऊंगा, तनाव बल कहाँ लगेगा, रस्सी में लगेगा, कैसे लगेगा मैं बना के बताऊंगा बेटा। रस्सी में अगर किसी वस्तु का द्रव्यमान है तो उस पर भार लगेगा, फिर मैं भार बना के बताऊंगा, ठीक है, कि भार कितना है और किस दिशा में लग रहा है। तो जब गति अजड़, जब गति अजड़त्वीय निकाय से देखी जाए, देखी जाए तो आभासी बल या छद्म बल आता है, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं स्यूडो फोर्स, स्यूडो फोर्स आता है, है ना। आभासी हिंदी में और छद्म बल भी हिंदी में कहते हैं, अंग्रेजी में स्यूडो कह देते हैं। इसका मान पता होता है, इसका मान हमें पता होता है, ठीक है। तो किसी वस्तु पर, किसी वस्तु पर लगने वाला आभासी बल एफ आभासी, एफ आभासी, ध्यान देना, आभासी, एफ आभासी है ना, किसी वस्तु पर, ठीक है। तो जिस वस्तु पर अपन एफ आभासी लिख रहे हैं तो एफ बराबर एम इंटू ए, एफ बराबर एम इंटू ए। एम किसका, एम किसका, वस्तु का, जिस वस्तु पर लगने वाला हम बल देख रहे हैं वस्तु का, और ए किसका, गत, ए किसका, इस निकाय का। अजड़त्वीय निकाय का मतलब क्या होता है, एक ऐसा निकाय जिसके पास त्वरण हो, एक ऐसा निकाय जिसके पास त्वरण हो। तो ए किसका बेटा, जिस निकाय के पास त्वरण है उसका। इसका मतलब और मैं अभी समझाता हूं सब कुछ, है ना, डिटेल में। तो देखो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, भार, भार का मान एम जी होता है, ऊर्ध्वाधर नीचे, ऊर्ध्वाधर नीचे। ये अभिलंब बल है, अभिलंब बल सतह के लंबवत लगता है, सतह के लंबवत लगता है, लंबवत, सतह के लंबवत वस्तु की ओर, वस्तु की ओर लगता है, ठीक है। अज्ञात राशि होती है, सूत्र हमारे पास नहीं है, हमें सवाल में ज्ञात करना होता है। ये तनाव बल होता है टी, ये भी अज्ञात बल होता है, और ये रस्सी के अनुदिश, रस्सी की लंबाई के अनुदिश लगता है, अनुदिश लगता है, अनुदिश तथा वस्तु से दूर, वस्तु से दूर। देखो बल एक सदिश राशि है, तो हमें क्या क्या चाहिए, दिशा, परिमाण। हम कहें परिमाण सूत्र नहीं है, इसका परिमाण कितना सूत्र नहीं है, हम सवाल में ज्ञात करेंगे। भैया दिशा तो बता दो, तो हम कहेंगे सतह के लंबवत वस्तु की ओर, ये रस्सी में लगता है तो रस्सी की लंबाई के अनुदिश वस्तु से दूर, वस्तु से दूर। एम जी परिमाण पता है, एम जी दिशा होती है ऊर्ध्वाधर नीचे। अब बात रह गई है किसकी, आभासी बल की। तो आभासी बल के बारे में मैं अभी यहीं यहाँ बता देता हूँ, यहाँ बता देता हूँ, जल्दी से आ जाओ। आभासी बल, तो देखो दोस्त, आभासी बल कब होगा, जब हम ऐसे निकाय से बैठ के गति को देखें जो अजड़त्वीय निकाय हो। सर अ-, अजड़त्वीय का मतलब हमने कहा ऐसा निकाय जिसके पास त्वरण है, ऐसा निकाय जिसके पास त्वरण है। हमने कहा इसका द्रव्यमान है एम वन, इसका द्रव्यमान है कितना एम टू, एम टू। अब ए इधर जा रहा है किसी त्वरण ए से, इस ए इधर जा रहा है किसी त्वरण ए से, ठीक है। अब हम इस निकाय पर बैठ के गति देख रहे हैं, ए रेस्ट में है, ए रेस्ट में है बेटा। तो हम कहेंगे हम इस पर बैठे हैं, इसके पास तो त्वरण है ही नहीं, तो हम इस पर बैठ के अगर गति देखते हैं तो आभासी बल नहीं आएगा, आभासी बल नहीं आएगा। आभासी बल कब आएगा, जब ये पगला आदमी यहाँ से जंप करके इसके ऊपर चला जाए। तो अभी ये आदमी जिस निकाय के ऊपर बैठा है, जिस ब्लॉक के ऊपर बैठा है, उसके पास त्वरण है, त्वरण है, तो ये अजड़त्वीय निकाय हो गया। इसके पास त्वरण है तो ये अजड़त्वीय निकाय हो गया, अजड़त्वीय निकाय, ठीक है। क्या हो गया बेटा, ये अजड़त्वीय निकाय हो गया, इसके पास बेटा त्वरण हैगा, ठीक है। तो जब हम अजड़त्वीय निकाय से गति को देखते हैं, देखते हैं तो देखो बेटा क्या करना है, क्या करना, तरीका सुन लो, तरीका सुन लो। हमें बल लिखना है, कौन सा बल, आभासी, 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 ठीक है। तो देखो आभासी बल लगेगा किस पर, इस पर, इस पर। तो देखो करना क्या है, हम इसके ऊपर बैठ गए, इसका त्वरण खत्म, इसका त्वरण इसको दे दो, दिशा पलट के दे दिया। यहाँ माइनस एक्स में था, इसको दे दिया प्लस एक्स में, प्लस एक्स में। तो इस दिशा में त्वरण है, तो जो एफ आभासी है इसकी दिशा भी यही हो जाएगी, एफ स्यूडो आभासी, आभासी बल की भी दिशा बेटा यही होगी। समझ गए तरीका क्या है, फिर से सुन लो तरीका, तरीका फिर से सुन लो। हम इसके ऊपर जाके बैठ गए, इसके ऊपर जाके बैठ गए तो हमारे सापेक्ष विराम में आ गया, इसका त्वरण खत्म, इसका त्वरण हमने इसको दिया दिशा पलट के, तो जिस दिशा में त्वरण है उसी दिशा में बल है। और एफ आभासी वस्तु का द्रव्यमान, तो जिस वस्तु पर हम आभासी बल लगा रहे हैं इसका द्रव्यमान कितना है, एम टू इंटू त्वरण किसका, इस निकाय का जिस पर हम बैठे हैं। देखो एफ बराबर एम ए, एफ बराबर एम ए, बस इतनी सी बात है बेटा। फिर से सुन लो, हम इसके ऊपर बैठ गए, इसका त्वरण खत्म, इसका त्वरण, इसका त्वरण खत्म, इसका त्वरण इसको दे दिया दिशा पलट के, तो बल बराबर कितना, एम इंटू ए। एम किसका भैया, बल किस पे लगा रहे हो, आभासी बल इस पे लगा रहे हो ना, तो इसका एम लेना है एम टू इंटू त्वरण, त्वरण उसका जिसके ऊपर अपन बैठे हैं। ठीक है मित्रा, यस सर, ठीक बा, ठीक बा, ठीक बा। हम्म, हम्म। अब देखो पुली के बारे में अपन बात करें, हमें पुली पढ़नी है, आदर्श पुली। तो आदर्श पुली द्रव्यमानहीन होती है, घर्षणहीन होती है। जो आदर्श पुली होती है उसमें ना उसका द्रव्यमान शून्य होता है और घर्षण भी अनुपस्थित होता है दोस्त। हम्म, तो पुली में तीन भुजाएं होती हैं, दो साइड वाली, दो साइड वाली, एक बीच वाली। बीच वाली, बीच वाली को अपन बोलते हैं मेन आर्म, इस साइड वाली, ठीक है। याद रखना बेटा, ये रस्सी है, रस्सी, रस्सी में तनाव टी, ठीक है। और जो आदर्श रस्सी है बेटा, आदर्श रस्सी, उसमें तनाव हमेशा समान रहता है। जैसे याद रखना बेटा, अगर हमने कहा ये रस्सी है, हम इस पॉइंट पर तनाव बना रहे हैं पुली पर इधर, तो हमने कहा तनाव इस दिशा में है, पुली से दूर। तो बेटा अगर ये एक ही रस्सी है, एक ही रस्सी है तो तनाव समान होगा, टी टी होगा, इधर टी तो इधर भी टी। अब देखो इधर तनाव टी, इधर टी, तो जो बीच वाली भुजा है इसमें तनाव हो जाता है टू टी। बीच वाली भुजा में तनाव कितना होता है, टू टी होता है, ठीक है, टी टी टू टी, ठीक है। तनाव की दिशा देखो, हमने कहा जैसे हम यहां पर इस बिंदु पर निकाल रहे हैं तो रस्सी की लंबाई के अनुदिश और इस बिंदु से दूर, हमने तनाव इस पॉइंट पर निकाला तो इस बिंदु से दूर, तनाव हमने इस पर निकाला तो इस बिंदु से दूर। अच्छा देख लो, ये रस्सी ली, वस्तु को लटका दिया, वस्तु को लटका दिया, हमने कहा इस बिंदु पर तनाव की दिशा बनाओ, इस पॉइंट पर, इस ब्लॉक पर बताओ, ब्लॉक पर तनाव की दिशा, तो हम कहेंगे रस्सी की लंबाई के अनुदिश ब्लॉक से दूर। किसी ने हमसे कहा इस पॉइंट पर तनाव बताओ, इस पर, इस पर छत पर तनाव बताओ, तो हम कहेंगे छत से दूर वस्तु की लंबाई के अनुदिश, छत से दूर वस्तु की लंबाई के अनुदिश। इस प्रकार से कहानी हो जाती है, ठीक है। अब देखो बेटा, तो पुली का सिंपल केस और यही केस इंपॉर्टेंट होता है। है क्या, एक द्रव्यमान दूसरा द्रव्यमान, मान लीजिए, मान लीजिए एम वन ज्यादा है एम टू से, तो अगर ये एम वन ज्यादा है एम टू से, एम वन ज्यादा है एम टू से, तो ये इधर चल पड़ेगा, ये इधर चल पड़ेगा, किस त्वरण से, ए से, तो ये नीचे जा रहा है, ये कहाँ जा रहा है, ऊपर, ये कहाँ जाएगा, ऊपर। जिस त्वरण से नीचे जाएगा उसी त्वरण से बेटा ये ऊपर जाएगा, जिस त्वरण से नीचे गया उसी त्वरण से बेटा ये वाला ऊपर जाएगा।
ठीक है। अब ध्यान से सुनना, किससे सुनना बेटा, ध्यान से, ठीक है। ध्यान से हमें क्या सुनना है कि देखो हमें एक तो इनके त्वरण ज्ञात करना होता है और रस्सी में तनाव ज्ञात करना होता है। जैसे इस पॉइंट पर हम तनाव बनाएं तो वस्तु से दूर, इस पॉइंट पर हम तनाव बनाएं तो वस्तु से दूर, ठीक है, ऐसे। तो बेटा याद रखना डायरेक्ट रिजल्ट जो ये आता है, ए का मान होता है M one minus M two into G upon M one plus M two, M one plus M two. और ठीक बेटा ये बहुत कॉमन केस है, बार बार इसका उपयोग आता है तो लोग इसका मान याद ही रख लेते हैं, M one plus M two into G into G. Yes, ये तनाव हो गया, ये त्वरण हो गया। अब आपने कहा कि सर लाए कहाँ से, मैं तरीका बताता हूँ बेटा, तरीका बताता हूँ, ठीक है। देखो अपन क्या करते हैं कि अगर वस्तु के पास त्वरण है, देखो दो चीजें होती हैं। पहले अगर वस्तु विराम में है, वस्तु विराम में है तो एफ नेट बराबर कितना हो जाता है बेटा, जीरो हो जाता है, ठीक है। दूसरा केस कि वस्तु गति कर रही है, वस्तु के पास त्वरण है, वस्तु के पास त्वरण है तो एफ नेट बराबर कितना हो जाता है, एम ए होता है। ये मेन कहानी होती है, M into A, M into A, ठीक है। अब देखो बताओ, बताओ यहाँ पर वस्तु के पास त्वरण है कि नहीं है, हम क्या इसके पास भी त्वरण है, ये नीचे जा रहा है, इसके पास भी त्वरण है, ये ऊपर जा रहा है। अब देखो यहाँ पर रस्सी है तो रस्सी के कारण कौन सा बल आ गया, तनाव बल। अब इसका द्रव्यमान है, द्रव्यमान के कारण कौन सा बल आएगा, एम जी आएगा। तो इसका एम वन जी नीचे और इसका एम टू जी नीचे, एम टू इंटू जी। अब हमें समीकरण लिखना है, क्या करना है, समीकरण लिखना है। तो इसका समीकरण लिखते हैं बेटा, इसका समीकरण। तो इसका समीकरण क्या होगा, नेट बल बराबर एम ए। और नेट बल में आप ध्यान देना, नेट बल में ध्यान देना कि जो बल त्वरण के दिशा में है वो पॉजिटिव लिखे जाएंगे, और जो बल त्वरण के विपरीत है वो नेगेटिव। त्वरण के दिशा वाले पॉजिटिव, त्वरण के विपरीत वाले नेगेटिव। तो देखो त्वरण नीचे, तो नीचे वाला पहला समीकरण, नीचे वाला बल positive, M one G minus T is equal to M one A. ये इसके लिए देखो तो यहाँ पर त्वरण है ऊपर, तो ऊपर वाला बल पॉजिटिव, तो M T minus M one M two G, M two G बराबर एम टू इंटू ए। समीकरण एक, समीकरण दो, दो ही अज्ञात हैं, ए तथा टी, ए तथा टी दो अज्ञात हैं। हल करो आंसर मिल जाएगा, हल करो बेटा आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अब, अब देखो बेटा, आपके पास एक सवाल है, इसका त्वरण दिया गया है ए टू, इसका त्वरण दिया गया है ए वन, हमें ए टू और ए वन में संबंध निकालना है। इस ये भी इंपॉर्टेंट केस होती है जिसको अपन कहते हैं बाधित गति का समीकरण। बाधित गति का समीकरण। तो बाधित गति का समीकरण क्या होता है दोस्त, ध्यान दो। बाधित गति के समीकरण में बेटा अपन कहते हैं कि इनके त्वरण में संबंध, या हम कहें या त्वरण में संबंध का समीकरण, त्वरण में संबंध का समीकरण, ठीक है। तो इसका ट्रिक, ट्रिक डायरेक्ट ट्रिक याद रखना बेटा, हम कहते हैं T vector dot A vector, T vector dot A vector बराबर कितना कर दो, जीरो। जितने भी बॉडी हैं सभी बॉडी पर, जितनी भी वस्तुएं हैं सभी वस्तुओं पर टी डॉट ए बराबर जीरो कर दो। अगर त्वरण की जगह वेग दिए होते, वेग दिए होते तो टी सदिश डॉट भी सदिश बराबर आपको जीरो कर देना है। और कभी विस्थापन की बात होती तो आप क्या कर देते, टी सदिश डॉट एक्स सदिश बराबर आपको कितना करना है, जीरो कर देना है, ठीक है। अब डॉट प्रोडक्ट हो रहा है तो आप डायरेक्ट भी याद रख सकते हैं कि अगर टी की दिशा और ए की दिशा दोनों समान हैं तो टी इंटू ए का मान लिखा जाएगा पॉजिटिव, और टी की दिशा या क्या हो सकता है, टी की दिशा इधर और ए की दिशा इधर, मतलब ये विपरीत हो, टी और ए विपरीत हो, तो डॉट प्रोडक्ट कैसा आ जाता है बेटा, नेगेटिव आ जाएगा, सीधा सीधा बात है। तो टी और ए समान दिशा में तो पॉजिटिव लिख दो, समान दिशा में थीटा जीरो डिग्री हो जाएगा, तो कॉस जीरो का मान प्लस वन। अगर ये विपरीत दिशा में है, डॉट प्रोडक्ट लोगे तो डॉट प्रोडक्ट कितना होगा बेटा, टी डॉट ए वेक्टर, ये होता है टी ए कॉस थीटा। विपरीत दिशा में तो थीटा 180 है तो कॉस 180 का मान माइनस वन आएगा तो माइनस आ जाता है। तो आप डायरेक्ट याद रखो, टी ए सेम दिशा में गुणनफल धन का, धन का, टी और ए विपरीत दिशा में है तो गुणनफल ऋण का, है ना, ऐसा। चलिए अब देखो तनाव बनाना, मेन चीज अब यहाँ पर क्या है बेटा, तनाव बनाना। यहाँ से शुरू कर दो किसी भी एक रस्सी से, तो इसमें तनाव टी, जब तक रस्सी बदलेगी नहीं तनाव समान होगा, T T T T T T, यहाँ पर तनाव कितना, यहाँ पर भी तनाव टी, रस्सी समान है, T T T T T T T T T, हम इस बिंदु पर बना रहे हैं तो तनाव वस्तु से दूर की ओर। अब यहाँ टी, यहाँ टी, ठीक है, यहाँ टी, यहाँ टी, तो यहाँ पर तनाव कितना, टू टी। अब ध्यान से देते चलना दूर की तरफ, हम यहाँ पर तनाव बनाएं, यहाँ से यहाँ तक की रस्सी सेम है तो तनाव टू टी ही होगा, और इस पॉइंट पर बना रहे हैं पुली पर, तो पुली से दूर। अब देखो टी, यहाँ रस्सी सेम है तो two T two T two T two T two T two T two T, तो यहाँ तनाव भी कितना हो गया बेटा, टू टी हो गया, A two T A two T, तो ए फोर टी।
फोर इंटू टी, ठीक है। इधर से आगे गए आगे गए तो यहाँ टू टी। इस पर बनाएंगे तो देखो फिर से सुन लो, यहाँ तनाव टू टी तो यहाँ तनाव टू टी ही होना है, रस्सी सेम है। अब इस वस्तु पर बनाना है तो तनाव की दिशा होता है वस्तु से दूर, वस्तु से दूर। अब देखो हमारे पास दो ब्लॉक हैं, दोनों ब्लॉक पर हम ये समीकरण लगाएंगे टी डॉट ए वेक्टर। तो यहाँ पर देखो, इस पर देख लो, टी इंटू ए लिखना है तो टी कितना है टी, ए कितना है ए टू, दिशा बताओ सेम या विपरीत, तो ए भी ऊपर टी भी ऊपर, दोनों समान दिशा में, तो इसको पॉजिटिव लिख दो। यहाँ पर देखो इस पर तनाव कितना है, इधर टी और इधर थ्री टी, त्वरण ए वन है, तो हमने लिखा तनाव कितना हो गया, कुल तनाव देखना है, कुल तनाव है थ्री टी और त्वरण कितना है बेटा ए वन, तो three T into A one, three T into A one. अब त्वरण ऊपर है तनाव नीचे है तो इसको अपन माइनस का लिखेंगे, क्यों, तनाव ऊपर त्वरण नीचे है ना, तनाव ऊपर त्वरण नीचे दोनों विपरीत हैं, विपरीत हैं तो ये माइनस लिखा जाएगा बराबर जीरो। अब टी कॉमन आके भीतर चला जाएगा, मतलब टी कॉमन आके जीरो में चला जाएगा, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ से ए टू बराबर थ्री ए वन। तो इस तरीके के जितने भी सवाल हों आप डायरेक्ट ऐसे ही सॉल्व करेंगे। एक सवाल और बता देता हूँ मैं, आ जाओ। तो यहाँ से शुरू कर देते हैं तनाव बनाना, टी तनाव बनाते चलो, रस्सी सेम है टी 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 टी, यहाँ पर रस्सी सेम है टी, यहाँ पर देखो, यहाँ पर इस पर तनाव इधर टी इधर टी तो इधर टू टी, ठीक है, T T T T T T T T T T, यहाँ पर देखो इधर से टी चल रहा है तो टी ही आएगा। अब यहाँ पर आओ, T into A three, T into A three, दोनों समान दिशा में पॉजिटिव लिख दिया। यहाँ पर आओ, यहाँ पर आओ, तनाव टू टी टू टी, त्वरण ए टू, तो two T into A two, तनाव ऊपर त्वरण ऊपर तो पॉजिटिव। यहाँ आओ, यहाँ आओ, तनाव ऊपर त्वरण नीचे माइनस लगाओ, तनाव ऊपर त्वरण नीचे माइनस लगाओ, तनाव कितना है टी, त्वरण कितना है ए वन बराबर जीरो। हम्म, हम्म, हम्म। तो A three plus two A two minus A one बराबर जीरो, बराबर जीरो, ये समीकरण बन गया। तो बेटा ध्यान देना, इस तरीके के समीकरण बनते जाते हैं, ठीक है। कभी देखो कोई कोण वाली कहानी हो जाए, ठीक है, इसमें क्या है बेसिकली एक स्लाइडर है, इस स्लाइड कर सकता है स्लाइडर, ठीक है। इसका वेग आपको दिया गया है we not, ए कोण कितना दिया गया है थीटा, इसका वेग आपको ज्ञात करना है, इसका वेग आपको ज्ञात करना है, ठीक है। इसका वेग हमने मान लिया नीचे की दिशा में भी है, ये हमें ज्ञात करना है। तो देखो सबसे पहले तनाव बनाना है, तो चलो हमने यहाँ से ही बनाना शुरू कर दिया। तनाव इधर टी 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 टी, तनाव इधर कितना टी टी।
अब देखो यहाँ पर तनाव और भी समान दिशा में नहीं है तो अपन को तो डॉट प्रोडक्ट करना है। तो देखो यहाँ पर तो अपन को दिखाई दे रहा है तनाव ऊपर वेग नीचे, तो minus minus T into V कर दो, टी इंटू we करो। अब यहाँ पर देखो डॉट प्रोडक्ट ले लो, प्लस टी और वी का डॉट, तो T into V naught into cos of theta. अरे भैया दो सदस्य हैं, एक तनाव है एक वेग है, इनके बीच कोण कितना है, थीटा है। तो अपन ने क्या किया, डॉट प्रोडक्ट किया, तो डॉट प्रोडक्ट में क्या होता है, ए और बी का डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, ए बी कॉस थीटा। तो यहाँ टी और वी नॉट है तो T V naught cos theta, okay yes, बराबर जीरो कर दो। तो भैया यहाँ से टी से टी बाहर आके जीरो चला गया, तो वी का मान आ गया है V naught cos of theta, ये आंसर हो गया। ठीक है, तो कभी टी और वी न तो समान दिशा में है न विपरीत हो, तो अपन को डॉट ले लेना है टी और वी का, खत्म बात। अब देखो बेटा स्प्रिंग वाली कहानी, दर्शाए चित्र में यदि के बराबर इतना हो तो स्प्रिंग में संपीड़न तथा गुटके में त्वरण ज्ञात कीजिए। तो देखो बेटा ये स्प्रिंग वाला एक सवाल, सब तरीके के अपन एक एक सवाल लेके चल रहे हैं ताकि रिवीजन हो जाए। स्प्रिंग में जो बल होता है वो के एक्स होता है, तनाव बल, स्प्रिंग का बल। ठीक है, स्प्रिंग में मान लीजिए कितना संपीड़न आया है, एक्स संपीड़न आया है, तो स्प्रिंग में बल कितना होता है, के एक्स। अब किस दिशा में, देखो इस बिंदु पर देखेंगे, यहाँ पर स्प्रिंग खिंच गई है, खिंच गई है। स्प्रिंग का बल सोच के देखना, अगर हमने स्प्रिंग को पकड़ के खींच दिया, खींच दिया तो स्प्रिंग अपनी लंबाई कम करने की कोशिश करेगी। ये स्प्रिंग रखी थी, रखी थी, हमने पकड़ के खींच दिया, खींच दिया, तो स्प्रिंग अपनी लंबाई कम करने की कोशिश कर रही है, बल इधर होगा, बल इधर होगा। अब मान लीजिए स्प्रिंग रखी थी, हमने इसको चाप दिया, चाप दिया मतलब दबा दिया, दबा दिया, इसको अगर हम दबा दें तो स्प्रिंग फैलने की कोशिश करेगी, बल इधर होगा के एक्स और इधर वाला बल इधर होगा के एक्स, ऐसा। ठीक है जी सर, ठीक है। तो ऐसी कहानी होगी। तो स्प्रिंग खिंच गई है, इस पर इधर बल लगाया, इस पर इधर बल लगाया, तो स्प्रिंग खिंची खिंची फील कर रही होगी, खिंची खिंची फील करेगी बेटा, तो जो खिंचा खिंचा फील करेगा उस पर बल इधर लगेगा, तो इधर की तरफ के एक्स और इधर की तरफ के एक्स, के एक्स, के एक्स। अब देखो यहाँ का त्वरण आपको दिया गया है, तो इस ब्लॉक का समीकरण लिखो, इस पर त्वरण है तो एफ नेट बराबर एम ए, एफ नेट बराबर एम ए, और इसमें जैसे दो बल हैं तो त्वरण के दिशा का बल धन का, ए इधर है, इधर 40 न्यूटन का बल है, तो नेट बल बराबर एम ए में अपन क्या लिखेंगे, इधर 40 माइनस के एक्स बेटा विपरीत है, बराबर कितना हो गया एम इंटू ए, एम किसका, इसका एम टू कह दो। तो यहाँ से आपको के एक्स का मान मिल गया बेटा, के एक्स का मान कितना आ गया है, ये आ जाएगा 40 माइनस एम टू का मान कितना है 4, ए का मान कितना है 7, ये आ गया के एक्स का मान 12 न्यूटन।
कि एक्स का मान कितना आ गया बेटा बारह न्यूटन। अब इस ब्लॉक पर आ जाओ दोस्त, इस ब्लॉक का एफबीडी बनाए। मान लीजिए इसका त्वरण कहाँ है, इधर है, अपने मन से मान लो त्वरण कहाँ है, इधर है, ठीक है, कितना है, ए टू है। तो इस पर देखो नेट बल, तो त्वरण इस तरफ मानना है अपन ने, बल भी इधर लग रहा है, तो त्वरण की दिशा का बल पॉजिटिव माइनस त्वरण के विपरीत, त्वरण इधर है, त्वरण के विपरीत वाला नेगेटिव, के एक्स बराबर एम इंटू ए। एम कितना इसका दो किलोग्राम, ए कितना माना है अपन ने ए टू, तो ट्वेंटी, या चलो बाद में मान रख देंगे, इधर हमने लिख दिया M two into A two, तो ट्वेंटी माइनस की एक्स का मान कितना है बारह, एम का मान कितना है दो, ए टू हमको चाहिए, तो ये कितना आ गया आठ, तो ए टू का मान आ गया four metre per second square, ठीक है। तो हमें गुटके का त्वरण निकालना था, निकाल लिया। स्प्रिंग में संपीड़न भी निकालना था, तो स्प्रिंग का संपीड़न देखो के एक्स का मान कितना आ गया बारह, तो एक्स बराबर कितना हो गया बारह बटे के, तो एक्स बराबर कितना हो गया बारह, बारह बारह बारह, के का मान कितना है हंड्रेड है, हंड्रेड है, ठीक है। तो ये संपीड़न अपन को मिल गया, कितना आया पॉइंट वन टू मीटर, हम्म, ऐसा, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। चलिए स्प्रिंग का संयोजन बेटा, तो सीरीज में याद करो, सीरीज में स्प्रिंग में क्या होता है, कैपेसिटर की चढ़ाई तरह जुड़-, जुड़ती है स्प्रिंग, कैपेसिटर की तरह, one by K one plus one by K two plus one by K three, capacitor की तरह जुड़ती हैं, ठीक है। और पैरेलल की बात अपन करें, ये तो सीरीज हो गया पैरेलल का, पैरेलल, पैरेलल में क्या होता है बेटा, K equivalent is equal to K one plus K two plus K three, K two plus K two, K one plus K two plus K three, ठीक है। स्प्रिंग तुला, स्प्रिंग तुला बेटा किसका रीड करता है, स्प्रिंग तुला का पाठ्यांक, रीडिंग, रीडिंग। स्प्रिंग तुला की जो पाठ्यांक होती है वो तनाव बटे जी होता है, तनाव बटे जी। तनाव को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं के एक्स बटे जी, के एक्स बटे जी, ठीक है। स्प्रिंग, स्प्रिंग को अपन खींचते हैं तो उसमें कौन सा बल आता है, टेंशन फोर्स। जो के एक्स है उसको हम टेंशन फोर्स कहते हैं, तनाव बल। तो स्प्रिंग को हमने खींचा या दबाया तो उसमें टेंशन आया, ठीक है। तो इसकी जो रीडिंग होती है वो तनाव बटे जी, क्योंकि इसकी रीडिंग आएगी किलोग्राम में। अपन सब्जी लेने जाते हैं तो किसमें लेके आते हैं, किलोग्राम में लेके आते हैं ना। तो जो तराजू है, जो भार मापता है, भार मापने वाली मशीन है, वो द्रव्यमान नापती है, ठीक है। ये तो स्प्रिंग तुला की रीडिंग हो गई। अब भार नापने वाली मशीन, भार मापने वाली मशीन, मापने वाली मशीन, तो बेटा जो भार मापने वाली मशीन होती है उसकी रीडिंग होती है एन वाई जी, और ये होता है किलोग्राम। एन क्या है बेटा, अभिलंब बल है, अभिलंब बल है, ठीक है। तो ये कुछ कुछ बेसिक बातें थी इसके बारे में। अब चलिए अपन चलते हैं।
सवालों पर, लेकिन उससे पहले ना थोड़ा घर्षण का आइडिया और दे दूं बेटा मैं। घर्षण, घर्षण का आइडिया। अच्छा, जैसे ये वाला सवाल है, इसका आंसर क्या होगा? तो इसका, इसमें बहुत लोग गलती कर देते हैं, इसका आंसर बोल देते हैं चालीस किलोग्राम, चालीस नहीं होता है, या शून्य कह देते हैं। देखो यहाँ पर जो बल लगेगा वो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी इंटू जी, एम जी होता है। यहाँ पर बल कितना, एम जी। यहाँ पर भी बल कितना हुआ बेटा, एम इतना है तो एम इंटू जी। अब इसमें बल आ गया कौन सा, तनाव बल टी, तनाव बल टी, तो यहाँ पर भी तनाव बल टी, ठीक है। यहाँ तनाव बल टी, एक ही रस्सी है उससे स्प्रिंग जुड़ी है तो तनाव बल टी, ठीक है। तो अभी स्प्रिंग की जो रीडिंग होगी, स्प्रिंग बैलेंस की जो रीडिंग होगी बेटा, वो होगी तनाव अपॉन जी। अब देखो साम्यावस्था में ये चल तो नहीं रहे, ये चल थोड़ी ना रहे होंगे। स्प्रिंग से हमने दो द्रव्यमान लटका दिए, लटकने के बाद ये विराम में है, ये द्रव्यमान विराम में है, रेस्ट में है, ये भी रेस्ट में है बेटा, ये भी रेस्ट में है। तो अगर ये रेस्ट में है तो अपन क्या जानते हैं, एफ नेट बराबर जीरो। अगर कोई वस्तु विराम में तो एफ नेट बराबर जीरो, तो एफ नेट बराबर जीरो अपन कैसे लिखेंगे, इस पर नेट बल जीरो करो तो आप कह दो ऊपर वाला बल बराबर नीचे वाला बल, टी बराबर एम जी। तो टी की जगह अपन क्या लिख देंगे, एम इंटू जी बटे जी, जी से जी गया, एम, एम का मान कितना ट्वेंटी के जी, तो रीडिंग कितनी आ गई है ट्वेंटी के जी। हाँ नहीं, कई बार लोग को लगता है कि सर ट्वेंटी इधर की, ट्वेंटी इधर की, फोर्टी, नहीं नहीं, तनाव ज्ञात करो कि इसमें तनाव कितना है, टी है। अब सर टी इधर से टी इधर से, तो उनके ऐसे तो जीरो कह दो, नहीं, तनाव हर जगह होगा, टी ही होगा, टी होगा। ऐसे नहीं कि सर इसने इसको कैंसिल कर दिया, नहीं, स्प्रिंग खिंची हुई है, कैंसिल कर देता तो स्प्रिंग खिंचती कैसे, ठीक है। हम्म, हम्म, हम्म। अब देखो ये स्प्रिंग दोनों श्रेणी में जुड़ी हैं, ध्यान देना। तो श्रेणी क्रम में तनाव समान होता है, श्रेणी क्रम में क्या समान होता है बेटा, तनाव समान होता है। तो अगर हमने कहा इस वाली स्प्रिंग में तनाव कितना है टी वन, ठीक है, इस स्प्रिंग में तनाव टी वन है, तो बेटा इस स्प्रिंग में भी तनाव टी वन ही होगा। तनाव समान रहता है श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में तनाव कैसा होगा, पूरा, है ना। जैसे यहाँ तनाव टी है तो पूरा नीचे से लेके ऊपर तक तनाव टी ही होगा। आप अलग अलग मानना चाहो तो भले ही मैं मान के बता दूं कि सर इसमें तनाव लिख लो आप टी वन टी वन, इसमें तनाव लिख दो T two T two T two T two T two, इसमें तनाव कितना लिख दो बेटा टी टू। तो हम कहेंगे भले ही आप तनाव टी वन टी टू लिख दो, लेकिन श्रेणी क्रम में तनाव समान होता है, तो टी वन बराबर टी टू होगा। तो जो रीडिंग होगा वो आप ऐसे लिख लो टी वन बटे जी, या आप लिख लो टी टू अपॉन, अच्छा टी वन अपॉन जी, ये किसका, स्प्रिंग वन का, एस वन का। और अगर हमें स्प्रिंग टू का रीडिंग लिखना है, रीडिंग किसका, स्प्रिंग टू का, रीडिंग किसका बेटा, स्प्रिंग टू का, तो ये हो गया T two upon G, T two upon G, ठीक है। अब टी वन और टी टू बराबर ही हैं, टी वन और टी टू बराबर हैं, इधर देखो ये कितना है एम जी, तो टी वन का मान कितना है, टी वन बराबर एम जी हो गया, टी वन बराबर एम जी, और टी वन और टी टू पहले से ही बराबर आपने कहा हुआ है, तो टी वन बराबर टी टू बराबर एम जी, तो एम टी टू का मान भी कितना आ गया, एम इंटू जी आ गया बेटा। तो यहाँ पर अपन टी टू का मान लिखें तो एम जी अपॉन जी ये गया, रीडिंग कितनी आ गई एम, और यहाँ पर भी आप लिखेंगे एम जी अपॉन जी, ये गया, रीडिंग कितनी आ गई एम आ गई। ओके, इज इट क्लियर? मुझे उम्मीद है बेटा ये बात आपको क्लियर होगी, ठीक है। ऐसा ऐसा है कोई दिल वाला रे। चलिए अब घर्षण बल के बारे में थोड़ी बात कर देते हैं। तो जब सतहों के मध्य आपेक्षिक गति हो या आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति हो तो इन सतहों के मध्य लगने वाला गण बल घर्षण बल कहलाता है। देखो दो सतहें, अगर उनमें न तो गति हो रही है न आपेक्षिक गति, न तो गति है, सॉरी ना आपेक्षिक गति है और ना ही आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति है, तो इन सतहों के मध्य जो बल लग रहा होगा वो घर्षण बल कह। फिर से सुनो, फिर से सुनो, एक मिनट में पानी पी लेता हूँ। यही हो। देखो बेटा कि एक ये ब्लॉक है, ये क्या है बेटा, एक ब्लॉक है, इस पर हमने, इस पर कोई बल नहीं लगाया, तो बताओ इस ब्लॉक का चलने का मन है क्या, मन है क्या? हम कहेंगे नहीं, ये तो रखा हुआ है। अब हमने इस पर बल लगाया, बल लगाया, लेकिन ये चल नहीं रहा है, तो हमने कहा भले ये चल नहीं रहा हो लेकिन इसका चलने का मन है क्योंकि बल लग रहा है, बल लग रहा है, तो बेटा यहाँ घर्षण बल आएगा, यहाँ पर घर्षण बल आएगा। दूसरा केस कि हम बल ज़्यादा लगा दें तो ये चलने लगे, जब चलने लगेगा तब तो केस आसान होता हो जाता है कि जब सतह के बीच आपेक्षिक गति सतह चल रही है तो भी घर्षण बल आता है, घर्षण बल आ जाता है, और वो आसान केस है, हमें चलता हुआ दिखा, दिखाई दे रहा है। तो जब सतहों के मध्य आपेक्षिक गति हो या आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति हो, सतह चल नहीं रही है तो आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति है, सतह चल रही है तो आपेक्षिक गति हो रही है, तो इन सतहों के मध्य लगने वाला बल घर्षण बल कहलाता है। ठीक है, घर्षण बल दो प्रकार के होते हैं, एक स्थैतिक घर्षण और एक गतिक घर्षण। एक गतिक घर्षण ये अज्ञात होता है, अज्ञात मतलब इसका हमारे पास कोई सूत्र नहीं है, नो सूत्र, नो सूत्र, इसको ज्ञात करने का कोई सूत्र नहीं है। इसका सूत्र होता है कि जो गतिक घर्षण होता है वो गतिक घर्षण गुणांक इंटू सतह के मध्य लगने वाला अभिलंब बल होता है, अभिलंब बल होता है। पढ़ लो कि जब दो सतहों के मध्य आपेक्षिक गति ना हो किंतु आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति हो तो इन सतहों के मध्य लगने वाला गण स्थैतिक घर्षण, स्थैतिक घर्षण हो जाता है, स्थैतिक घर्षण।
देखो नाम से क्लियर, स्थैतिक मतलब सतहें रुकी हुई हैं, आपेक्षिक गति नहीं हो रही है लेकिन प्रवृत्ति है, प्रवृत्ति है तो स्थैतिक घर्षण। और जब दो सतहों के मध्य आपेक्षिक गति प्रारंभ हो जाती है तो इनके मध्य कौन सा घर्षण लगता है? गतिक घर्षण। ठीक है, वस्तु चल रही हो, हमने बल लगाया, वस्तु चल पड़ी, हमने बल लगाया, वस्तु चल पड़ी, वस्तु के पास कुछ कुछ वेग आ गया, कुछ कुछ वेग आ गया, ठीक है, तो अभी घर्षण बल लग रहा होगा, इसको हम क्या कहते हैं? गतिक घर्षण बल। ठीक है, तो हम्म, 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 हम्म। अब देखो आपेक्षिक गति को, आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति पहचानने का तरीका। देखो आपेक्षिक गति हो रही है तो कोई दिक्कत नहीं, हमें गति होता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन कभी आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति है लेकिन गति नहीं हो रही है, तो तरीका क्या होगा? सबसे पहले हम यह मान लेंगे कि सतहें घर्षण रहित हैं, मतलब चिकनी है, चिकनी है। अब जिस दिशा में आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति होगी उस दिशा में वस्तु चलने लगेगी। इस प्रकार से हमें आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति की दिशा पता लग जाती है और स्थैतिक घर्षण की दिशा आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति के विपरीत होती है। जैसे मान लीजिए, मान लीजिए ये कोई बहुत भारी वस्तु है, हमने इस पर बल लगाया एफ, एफ बल लगाया, एफ का मान है कम, एफ का मान कम है, तो वस्तु अभी विराम में है, वस्तु विराम में है, चल नहीं रही है, तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि इसकी चलने की प्रवृत्ति कहाँ है। ये तो वैसे भी सिंपल केस है, सिंपल केस है, लेकिन सीख लो यहीं से, सीख लो यहाँ से। तो इसकी ये चल नहीं रही है, लेकिन हमें पता करना है कि इसकी चलने की प्रवृत्ति है या नहीं है, अगर है तो किस दिशा में। फिर हमने देखा कि चलने की प्रवृत्ति कौन लाएगा, कौन लाएगा, हम कहेंगे बल, बल इस पर लग रहा है तो उसकी चलने की प्रवृत्ति होगी, किस दिशा में, जिस दिशा में बल लग रहा है। ठीक है, अब जिस दिशा में बल लग रहा है इन द सेंस, ऐसे सोचो, ऐसे सोचो कि मान लीजिए यहाँ पर घर्षण नहीं होता, चिकनी सतह होती, यहाँ पर हम तेल फैला दें, तेल के ऊपर ग्रीस लगा दें, है ना, बिल्कुल बिल्कुल भयंकर चिकनी सतह होती, तो हम इस पर थोड़ा सा बल लगाएँ ऐसे करके तो इधर भाग पड़ेगी। जिस दिशा में इसकी गति करने की प्रवृत्ति होगी उस दिशा में भाग जाएगी, तो हम घर्षण बल कहाँ लगा देंगे, आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति के विपरीत। तो इस अगर एक सतह को हम चिकनी मान लें तो वस्तु इधर भाग पड़ेगी, इधर भाग पड़ेगी, तो अपन इस पर घर्षण लगाएँगे स्थैतिक कहाँ पर, कहाँ पर लगाएँगे बेटा, आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति के विपरीत। ठीक है, इसकी गति की प्रवृत्ति इधर है, गति की प्रवृत्ति इधर है, ठीक है, ऐसा। चलिए, तो देखो स्थैतिक घर्षण देख लो कि जब स्थैतिक घर्षण तब लगता है जब दो सतहों के मध्य आपेक्षिक गति की प्रवृत्ति हो, किंतु आपेक्षिक गति प्रारंभ नहीं होती है। किसी भी चीज की प्रवृत्ति पहचानना मुश्किल होता है क्योंकि यह एक छुपा हुआ गुण है, तो इसलिए मैंने ये तरीका बताया आपेक्षिक प्रवृत्ति को पहचानने का। ठीक है, अब देखो मेन चीज, मेन पॉइंट कि घर्षण एस, एस का मतलब हो गया स्थैतिक, स्टैटिक फ्रिक्शन, अज्ञात राशि है, अज्ञात राशि है तथा यह उतना ही लगता है, लगता है जितना कि, जितना कि आपेक्षिक गति को रोकने के लिए आवश्यक है। जैसे अपन समझदार आदमी, अगर हमें, हमारे पास ताकत बहुत है, बहुत है, हम सौ किलो वजन उठा सकते हैं, सौ किलो। अब मान लीजिए हमको पानी की बोतल रखी है, तो क्या हम सौ किलो वजन लगाएंगे इसको उठाने में? है, सौ किलो वजन लगाएं, ऐसे ऐसे करके उठा लेंगे। अब मान लीजिए हमें कोई भारी चीज़ उठानी, कुर्सी उठानी है, तो हम उससे ज़्यादा बल लगाएंगे। कितना बल लगाएंगे? उतना ही बल लगाएंगे जितने में कुर्सी उठ जाए, कुर्सी उठ जाए। हमको कोई बोरी उठानी है, बोरी, तो बोरी को उठाने में हम कितना बल लगाएंगे? जितना कि बोरी को उठाने के लिए आवश्यक है। तो क्या बोरी उठाने के लिए हम उतना ही बल लगाएंगे जितना बोतल के लिए लगाया? नहीं, बोरी में ज़्यादा लगाएंगे, बोतल में हमने कम लगाया। कम लगाने का मतलब ये है कि हमारी ताकत कम है, हमारी ताकत कम है, हमें बोतल से ज़्यादा बल लगा ही नहीं सकते। नहीं, हमारी ताकत बहुत है, लेकिन जरूरी जितना है उतना ही लगाएंगे ना। समझदार आदमी है अपन, इंसान है, इंसान समझदार होते हैं भाई, इंसान कैसे होते हैं? समझदार, ठीक है। तो उसी प्रकार से घर्षण बल, स्थैतिक घर्षण बल भी समझदार होता है, तो जितना जरूरी होता है उतना ही लगता है। अब सीमांत घर्षण, तो स्थैतिक घर्षण के अधिकतम मान को हम सीमांत घर्षण कहते हैं। तो एफ आर मैक्स का मान होता है mu S into N. Mu है स्थैतिक घर्षण गुणांक और एन है स्थैतिक घर्षण गुणांक, और इधर एन, ये एफ आर एस लिख, ये क्या लिखा है, एन सतहों के मध्य लगने वाला अभिलंब बल, एन है सतहों के मध्य लगने वाला अभिलंब बल है, ठीक है, ऐसा। तो बेटा अपन इस पर आधारित उदाहरण कल करेंगे, उदाहरण अपन कल करेंगे pyqs, ठीक है। तो आज आपका लेक्चर का टाइम ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। हाँ, स्थैतिक घर्षण, गतिक घर्षण वाला, ठीक है, ठीक है। गतिक घर्षण को भी तो मैंने बता दिया कि गतिक घर्षण की दिशा आपेक्षिक गति के विपरीत होती है। गतिक घर्षण में कोई दिक्कत नहीं है भैया, गतिक घर्षण में गति हो रही है तो हमें कोई दिक्कत नहीं होती है उसमें।
हम्म, सवाल अपन इस पर आधारित बेटा कल करेंगे घर्षण पर। और तो स्प्रिंग के सवाल अपन ने कर लिए है ना, रस्सी वाले कर लिए, त्वरण में संबंध के कर लिए, आवेग संवेग प्रमेय के कर लिए है ना, तल में गति के कर लिए हैं, ठीक है। गतिक घर्षण थोड़ा और बता देता हूँ। गतिक घर्षण ये कब लगता है? जब आपेक्षिक गति हो गई है। तो देखो बेटा एक वस्तु इधर रखी है और एक वस्तु इधर रखी है, ठीक है। इसका वेग है छह मीटर पर सेकेंड और इसका वेग है नौ मीटर पर सेकेंड, नौ मीटर पर सेकेंड। तो हम कहेंगे ये वाली सतह तो चिकनी है, ये वाली सतह चिकनी है, ठीक है। यहाँ घर्षण बताओ किस दिशा में लगेगा, किस वस्तु पर घर्षण कहाँ होगा? तो हम कहेंगे आपेक्षिक गति अपन निकालेंगे। तो हमने एक काम किया, एक काम किया, इस वस्तु के ऊपर जाके बैठ गए, इस वस्तु के ऊपर जाके बेटा हम बैठ गए हैं, ठीक है। इस वस्तु के ऊपर जाके बैठ गए तो ये वाली वस्तु विराम में आ गई, इसका वेग खत्म, इसका वेग हमने दे दिया इसको दिशा पलट के, यही कहानी होती थी, दिशा पलट के। तो अब देखो ऊपर वाली वस्तु विराम में है, अब नीचे वाली वस्तु पर कितने वेग होंगे? दो, दो। तो नेट वेग कहाँ होगा? इस नीचे वाली वस्तु पर। तो नेट वेग बेटा इसका इधर होगा, नेट वी नेट इधर होगा थ्री मीटर पर सेकेंड। तो इस वस्तु की आपेक्षिक गति करने की, ये वस्तु की जो आपेक्षिक गति है वो इस दिशा में, इस दिशा में, समझ रहे हो? इधर छह इधर नौ कहाँ जाएगी? इधर जाएगी, इधर जाएगी। तो हम कहेंगे जो घर्षण होगा, गतिक घर्षण, आपेक्षिक गति हो रही है, जो गतिक घर्षण होगा बेटा वो आपेक्षिक गति के विपरीत है। आपेक्षिक गति इस दिशा में, तो इस पर घर्षण कहाँ लगेगा? इधर, एफ आर के, के बोले तो काइनेटिक, इस पर घर्षण पीछे इधर। अब इस पर इधर तो इस पर कहाँ? न्यूटन अंकल को याद करो, बराबर तथा विपरीत, तो इस पर घर्षण पीछे तो इस पर घर्षण इधर। इस तरीके से अपन दिशा पता करते हैं। फिर सुन लो, दो चल रही थी, आपेक्षिक गति के लिए आपेक्षिक वेग के लिए एक को रोक दो, हम इसके ऊपर जाके बैठ गए, ये रुक गया, ये रुक गया, ठीक है, ये रुक गया। अब अपन ने क्या किया, इसका वेग इसको दे दिया है दिशा पलट के, तो इधर छः इधर नौ इधर छः, तो V net three metre per second हो गया, है ना। ऐसे किस दिशा में? इस दिशा में। तो घर्षण की दिशा इस साइड इधर होगी और इस साइड इधर होगी, ठीक है। इस पर घर्षण देखा कैसे, आपेक्षिक गति की दिशा कहाँ है? इधर है, तो घर्षण आपेक्षिक गति के विपरीत, इस पर इधर तो इस पर बेटा इधर, बराबर तथा विपरीत। क्यों? न्यूटन से। देखो ऊपर वाले ब्लॉक ने नीचे घर्षण लगाया इधर, तो नीचे वाला ब्लॉक ऊपर वाले को छोड़ेगा नहीं, घर्षण लगाएगा इधर, बराबर तथा विपरीत, ऐसा ऐसा, ठीक है। तो दोस्तों कुछ अगर एग्जाम्पल देने लायक होंगे तो मैं, मैं दे दूंगा, फिर अपन इस पर आधारित और जो PYQ है वो अपन कल करेगा।
क्योंकि आज लेक्चर का समय जितना है उससे ज़्यादा ही हो गया, तो अपन कर लेंगे। जैसे अपना तल में गति रह गया था पिछले टर्न पर, तो उसके सवाल आज अपन ने कर लिए, कहानी पढ़ ली। अब घर्षण में अपन देखो, इस टॉपिक में थ्योरी ज़्यादा नहीं है। न्यूटन की गति के तीन नियम हैं और बल हैं अलग अलग, भार, अभिलंब बल, तनाव बल, पुली, घर्षण बल, स्प्रिंग का बल। तो बस इसमें आपको क्या करना है कि जो न्यूटन के तीन नियम हैं बस उनको अप्लाई करना है। थ्योरी तीन लाइन की है, तीन लाइन की, बचे हुए क्या है ये अलग अलग बल के कि कब कहां पर कौन सा बल लगेगा, ठीक है, कितना लगेगा। तो अपन अभी सवाल कर लेंगे pyqs, ये सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। अपन ने बहुत सारे बलों का एप्लीकेशन देख लिया है, बहुत सारी चीजों का एप्लीकेशन देख लिया है। अब घर्षण बल है, इसका एप्लीकेशन अभी अपन ने टच भी नहीं किया, हमें अभी अभिलंब बल भी देखने को नहीं मिला। तो कल हम जब सवाल सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो अभिलंब बल भी होगा, घर्षण बल भी होगा, तनाव बल भी होगा, भार भी होगा, सभी बल होंगे। और फिर किसी सवाल में हमको कोई ऐसा पॉइंट मिलेगा कि थ्योरी से संबंधित है, तो फिर वो हम क्लास में डिस्कस कर देंगे। तो आप मन लगा के, दिल लगा के पढ़ाई करते रहें बेटा। Thank you so much, tata, bye bye, take care, love you all.